What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आज है 28 September. आज का the Hindu newspaper और एडिटोरियल जो डिस्कशन है वो बहुत ही शानदार आप लोगों का देखने को मिलेगा। इस तरीके से डिस्कस करूंगा कि आप लोगों को एक एक पॉइंट स्टेटिक क्वेश्चन के साथ में, बेसिकली बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन के साथ में सारी चीजें कवर होती नजर आएंगी। पर उससे पहले आज का एक ऐसा टॉपिक जो आज ही के the Hindu newspaper में कवर किया गया है। कल भी मैंने एक टॉपिक, कल नहीं परसों एक टॉपिक कवर किया था मैंने, परसों कहाँ कल ही तो किया था, कल एक टॉपिक मैंने कवर किया था। तो एक बच्चा कह रहा है कि सर ये बहुत पुरानी न्यूज़ थी, आज क्यों लगा दी। पुरानी न्यूज़ नहीं थी, वो न्यूज़ तभी की थी क्योंकि अभी हाई कोर्ट ने बोला है कि उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। और ये न्यूज़ भी कहने के लिए तो एक साल पहले से ये केस चला हुआ आ रहा है, पर अभी यहाँ पर इनको एक रिटायरमेंट दे दिया गया है एक प्रॉपर तरीके से सरकार के द्वारा। दो हस्बैंड और वाइफ थे बेसिकली, वो क्या कर रहे थे, दिल्ली के अंदर स्टेडियम के अंदर कुत्ता टहलाने आते थे शाम को। तो जैसे ही इनके द्वारा एंट्री की तो वहां पर गार्ड जो था वो शोर मचाना स्टार्ट कर देता था कि साहब आ गए, साहब आ गए, जो है स्टेडियम खाली करो। क्यों? क्योंकि साहब और मेम साहब जो हैं वो कुत्ते को टहलाएंगे यहां पर, जहां पर बेसिकली प्लेयर खेला करते थे। ये जो न्यूज़ है ये इतनी वायरल हुई जिसकी कुछ हद नहीं है। और इस उस उस टाइम पर जब ये न्यूज़ निकल कर आई, इन दोनों मियाँ बीवी को अलग अलग ट्रांसफर कर दिया गया। एक को ट्रांसफर कर दिया लद्दाख के अंदर में हस्बैंड को, और जो वाइफ थी उनको पहुंचा दिया अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर इस पर्टिकुलर न्यूज़ के बाद में। और अभी ये कल खबर निकल कर आती है कि यहाँ पर जो वाइफ थी उनको यहाँ पर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं वॉलंटरी रिटायरमेंट दे दिया यहाँ पर। और सरकार इसका अधिकार अपने पास में रखती है। जिस किसी को ये लगता है ना कि सरकार एक तरीके से जो जॉब आप लोग कर रहे हो उसको कोई हटा नहीं सकता आप लोगों उस जॉब से, तो सरकार के पास में ये अधिकार है। तो यहाँ पर किस क्या दे, कौन देता है इसको ये अधिकार सरकार को? तो फंडामेंटल रूट एंड जो central civil service pension rule है 1972 के, उसके हिसाब से यहाँ पर रिटायरमेंट दिया जा सकता है। पर सरकार ने साफ साफ एक बात बोली है कि जो रिटायरमेंट दिया गया है इसका उस कुत्ते वाले केस से कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। <laughs> पर लेकिन आप लोग समझ रहे हैं कि यहाँ पर जो कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई थी, मेनली मैक्सिमम लोग जो हैं वो इसीलिए अंदाजा लगा रहे हैं कि कुत्ता खा गया आईएएस की जॉब। सोचो एक आईएएस बनने में कितनी मेहनत लगती है, और एक जरा सी गलती जो है वो एक तरीके से इंसान को कहाँ पहुंचा देती है। मतलब ये वैसे तो जरा सी गलती है कि हाँ एक इंसान जो था कुत्ते को बाहर भी टहला सकता था, पर लेकिन ये एक प्लेयर के करियर से खेलने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मतलब प्लेयर अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं देर रेट नाइट तक अपना अपनी चीज़ों को अच्छे से एक सही डायरेक्शन में लेकर चल सकते हैं, पर आईएएस आने की वजह से उनको अपना ग्राउंड जो है वो छोड़कर जाना पड़ रहा था। उस लिहाज से देखोगे तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो ये इस तरीके से एक तरीके से आप लोगों को ये आईएएस नजर आ रहा है, ये एक तरीके से ये इनके हस्बैंड है, और साइड में ये आईएएस आप लोगों को देखने को मिल रही है। याद है इनके बारे में मैंने कुछ दिनों पहले भी डिस्कस किया था। ये देखो साड़ी पहन के नॉर्मल महिला की तरह कीचड़ में नंगे पैर चल रही है यहाँ पर महिला के साथ में। यहाँ पर ये एक है, एक इस तरीके की सर्विस एक पर्टिकुलर पर्सन प्रोवाइड करा रहे हैं। अभी मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था, एक आईएएस ऑफिसर जब उनका ट्रांसफर किया गया, पूरा गांव रो दिया यार, क्योंकि आजादी के 75 साल बाद भी उस गांव में पानी नहीं था और उनकी वजह से उस गांव के अंदर में पानी आ गया।
और उसकी वजह से वहां पर लोगों की शादियां तक नहीं हो रही थी कि इस गांव में तो पानी नहीं है, शादी कैसे कर दे अपने बच्चे की। और उस पर्टिकुलर गांव के अंदर में आईएएस की वजह से लोग जो है वहां पर इतने ज्यादा खुश हो गए थे कि कंडीशन क्या बनी कि जब वो वहां से गए तो उनको फूलों में नहला दिया। और एक साइड में यहाँ पर इस तरह की कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी कि अपनी जॉब का, अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करना एक पर्टिकुलर स्टेडियम में जो बच्चों के भविष्य के साथ में खेलना, तो ये डिफरेंस आप लोगों को नजर आएगा एक पोस्ट के अंदर में। इसलिए कहते हैं कोई भी संविधान अच्छा और बुरा नहीं होता है, उसको इंप्लीमेंट करने वाले अच्छे और बुरे होते हैं। संविधान नहीं बताता कि मैं अच्छा हूं, उसकी मंशा कैसी है इंप्लीमेंट करने वाले की, उससे पता चलता है कि संविधान कैसा है। तो इस पोस्ट पर अगर जाओ तो समाज के अंदर चेंज लेकर आओ, ना कि हाँ मुझे पोस्ट मिल गई है अब दादागिरी दिखानी है। दादागिरी महंगी पड़ गई और इसके लिए प्रॉपर रूल भी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिए। तो ये पूरी की पूरी कंडीशन आप लोग देखते हैं 1994 बैच के यहाँ पर ए जी एम यू टी ये बेसिकली ऑफिसर थे। तो वाइफ को बेसिकली रिटायरमेंट दिया गया है, हस्बैंड जो है अभी पोस्ट पर है यहाँ पर, ठीक है। तो आप लोगों को क्या लगता है यहाँ पर ये सही हुआ या फिर गलत हुआ? इसको केस स्टडी के तरीके से अगर आप लोग अपने सामने रखो तो इसका क्या ये कोई सॉल्यूशन ये होना चाहिए था या फिर कुछ और सॉल्यूशन होना चाहिए था? ये जो हरकत कर रहे थे वो सही थी या फिर गलत थी? अगर आप लोगों को एनालिसिस करने के लिए बोला जाए तो आप लोग इसको एनालिसिस कैसे करोगे? एथिक्स के अंदर भी आप लोग यहाँ पर इसको इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि आप लोग अपनी ड्यूटी को डिसरेस्पेक्ट कर रहे हो यहाँ पर अगर देखा जाए तो, ठीक है। तो रिसोर्सेज का गलत इस्तेमाल कर रहे हो, पावर मिली हुई है तो उसका गलत इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पर। तो ये सारे पॉइंट जो है इंक्लूड करने लायक यहाँ पर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये काफी एक ऐसा केस स्टडी बन जाएगा आने वाले टाइम पर कि जो आईएएस ऑफिसर होंगे वो लिमिट में रहकर काम करेंगे, एक दायरे से बाहर नहीं जाएंगे। ये एक यहाँ पर इसका पॉजिटिव साइड आप लोग बोल सकते हो। बाकी आगे बढ़ने से पहले ये बताओ यार, कल का दिन कैसा रहा और आज के दिन को कैसे यूटिलाइज करने वाले हो, क्या आप लोगों ने डिसाइड कर लिया है? ये है आप लोगों का डिसिप्लिन टेस्ट, जिसमें 5 नंबर आप लोगों के होते हैं। टाइम पर सोना, टाइम पर उठना, पानी पीना, अपने प्लान शेड्यूल करना, अपना दिन कैसे लेकर चलने वाला हो, एक्सरसाइज करना। ये वीडियो पर आने से पहले आप लोगों को ये 4 पॉइंट कंप्लीट करने हैं, यानी कि वीडियो पर आने के बाद में ही आप लोग ये वाला कंप्लीट करोगे, इससे भी आप लोग का डिसिप्लिन पता चलेगा कितने डिसिप्लिन में आप लोग कोई रेगुलर कोई काम कर पाते हो। तो अगर छोटे-छोटे काम भी आप लोग डिसिप्लिन के वे में नहीं कर पा रहे हो तो फिर कैसे अपनी जिंदगी को एक डिसिप्लिन के वे में लेकर चलोगे। तो 21 डे का चैलेंज है, कुछ बच्चे इसको 75 डे का चैलेंज भी लेकर चल रहे हैं। तो आप लोग अपने हिसाब से अपनी लाइफ में अपनी आदत को चेंज कर सकते हैं, और अगर अभी आदत चेंज हो गई तो जिंदगी आप लोगों को बदलती हुई नजर आएगी। इसलिए आप लोगों ने अक्सर देखा होगा जो लोग अपने ऊपर फोकस करते हैं, खासकर अपने आलस को त्यागते हैं, वो हमेशा आप लोगों को सही मुकाम पर मिलेंगे। जो इंसान बुरे वक्त में भी पॉजिटिव सोचता है उसको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। देखो जिंदगी में ना यार, ऊपर और इतनी इतनी तरीके से कहते हैं कि एक इंसान आज बहुत ही अच्छे पोजीशन पर है, एक दिन वो बहुत ही नीची पोजीशन पर आ गया। तो ये अप्स एंड डाउन ना लाइफ में आप लोगों को हमेशा आते हुए नजर आएंगे। असली इंसान वही है जो इनको समझे और उसमें से निकल कर आगे बढ़े, तो वो आप लोगों को बताएगा कि आप लोगों की ज़िंदगी जो है वो किस पैटर्न में चलने वाली है, यानी कि आप लोगों की कहानी यहीं पर ही बंद होने वाली है या फिर आप लोगों की कहानी के ऊपर आगे चलकर किताबें लिखी जाएंगी या फिर मूवी बनने वाली है। तो ये आप लोगों का आज डिसाइड करेगा कि आप लोग आज कैसे अपने दिन को लेकर चल रहे हो। तो कोशिश करो शानदार तरीके से हंड्रेड परसेंट दो। टाइम जो है इतना है अभी आपके हाथ में, अगर आज से भी ढंग से स्टडी करना स्टार्ट करोगे तो फाइनल डेस्टिनेशन पर आप लोग पहुंचते हुए नजर आओगे। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, अभी रिसेंटली काफी न्यूज में है, कल से परसों से। बताइए देखते हैं इनका कौन नाम यहाँ पर बता पाता है। आज के आर्टिकल बहुत ही उम्दा है यार, ये आर्टिकल ऐसा है जो मुझे लग रहा था इसके बारे में, मतलब ये कुछ समय पहले आना चाहिए था, ठीक है। धांसू आर्टिकल लिखा गया, वैसा मतलब दिल खुश कर देगा ये आर्टिकल आप लोगों का। इसी के साथ में यहाँ पर ये वाला आर्टिकल होगा आप लोगों का, ये भी काफी शानदार है, ये आर्टिकल भी काफी इंटरेस्टिंग है। और यहाँ पर ये एक डिफरेंट आर्टिकल है, एथिक्स के साथ में आप लोग इसको इंक्लूड करके देख सकते हैं। रिलीजन के बारे में बात कर रहे हैं, डिस्कस करूंगा, मजा आएगा आप लोगों का। ये फिर से रिजर्वेशन बिल के बारे में इग्नोर कर सकते हैं। ये डेटा पॉइंट है कि शेड्यूल कास्ट की जो महिला होती है, शेड्यूल ट्राइब की जो महिला होती है समाज के अंदर में, वो क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करती है। जैसे कि आज की डेट में अगर आप लोग बात करो, लो लिटरेसी रेस होता है, ठीक है। इसी के साथ में शादी जो है बड़ी जल्दी हो जाती है, इसलिए इसकी वजह से कई सारे बच्चे भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं। मोर्टेलिटी रेट भी कई बार ज़्यादा होता है, प्रेगनेंसी की वजह से कई बार जान भी जाती हुई नजर आती है। क्वालिटी ऑफ फैमिली प्लानिंग जो है वो बहुत ही लो लेवल पर देखने को मिलती है। बच्चे और जच्चा और बच्चा की हेल्थ जो है वो काफ़ी एक अच्छी नहीं देखने को मिलेगी। यहाँ पर इसी के साथ में बात की जा रही है कि जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी है वो ढंग से नहीं हो पाती है। खून की कमी ट्राइबल कम्युनिटी की महिलाओं में देखने को मिलेगी। इसी के साथ में आप लोगों को यहाँ पर जैसे कि एड्स और एचआईवी जैसी कई बार ये अवेयरनेस नहीं होती है तो ये बीमारियां फैलती हुई नजर आती है। वुमेन इंपावरमेंट के नाम पर और जेंडर बायसनेस यहाँ पर पेट्रियार्कल सोसाइटी कई बार देखने को मिलती है, तो तब सबसे ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर फेस करनी पड़ती है। और टबैको और अल्कोहल का कंजप्शन आप लोग ट्राइबल कम्युनिटी की जो वुमेन में काफी फ्रीक्वेंटली देखने को मिलेगा, तो ये भी काफी बड़ी प्रॉब्लम आप लोगों के सामने नजर आती है। तो इसलिए बहुत ही एक तरीके से ये ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि आप लोग यहाँ पर हल्का सा जिनके बारे में आइडिया रख सकते हैं। बाकी जो आर्टिकल डिस्कस करूंगा उनको सुनकर मजा आएगा। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आप लोग नहीं चाहते कि आप लोगों की जिंदगी में थोड़ा सा चेंज आए? मतलब सोच कर देखो कि मतलब चालीस पचास हजार लोग जो है वीडियो देख रहे हैं और ओनली पार्टिसिपेट कितने करते हैं। मैंने बोला कि एटलीस्ट कोशिश करो कि दस हजार लोग जो हैं वो पार्टिसिपेट करो, ठीक है। मतलब दस हजार लोग तो करो कि यार मुझे अपनी जिंदगी चेंज करनी है, तभी तो समाज में चेंज आता हुआ नजर आएगा। मतलब ये छोटा सा चैलेंज लेने के लिए तैयार नहीं आप लोग हैं। बताइए कौन कौन है यहाँ पर जो अपना टारगेट पूरा कर रहे हैं। सुबह टाइम पर सोना उठने तक डिसिप्लिन नहीं हो पा रहा है भाई साहब, जब जॉब पर जाओगे पता है कितने घंटे की जॉब करनी पड़ेगी, तो कैसे वहां पर चीजों को हैंडल कर पाओगे? बस मेरे दोस्तों मुझे ये बता दो। तो कोशिश करो कि अपनी जिंदगी को सही डायरेक्शन में लेकर चलो, ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, आर्टिकल तो मैं आगे बड़े बड़े डिस्कस करूंगा ही, पर यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को congratulations to all of you. हमारे देश की एक काफी शानदार मूवी जिसका टाइटल है 2018 में एवरीवन इज हीरो. आप लोगों को याद होगा अगर रेगुलर आप लोग डिस्कशन सुनते हो तो केरला के अंदर में बाढ़ आई थी, फ्लड काफी लार्ज स्केल पर देखने को मिला था, लैंडस्लाइड के भी कई सारे इश्यूज निकल कर आए थे।
तो उसके चलते यहाँ पर इसके ऊपर मूवी बनाई गई थी और ये मूवी जो है 2024 के जो एकेडमी अवार्ड, जिसको आप लोग नॉर्मल भाषा में ऑस्कर बोलते हो, उसके लिए इसको चुन लिया गया है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे देश की मूवी जो है इंटरनेशनल लेवल पर यहाँ पर देखी जा रही है, ठीक है। तो एक तरीका सर्वाइवल ड्रामा है, जब ऐसे टाइम पर कैसे चीजों के साथ में आप लोगों को डील करना है, तो इसलिए टाइटल भी दिया गया है एवरी वन इज हीरो. तो उस टाइम पर हर एक इंसान जो है वो हीरो का रोल प्ले करता है, किसी न किसी की जान बचाता हुआ नजर आता है, कहीं मटेरियल पहुंचाता हुआ नजर आता है। और सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पर रखा गया क्लाइमेट चेंज, जो कल भी मैंने डिस्कस किया था। क्लाइमेट चेंज एक खतरनाक लेवल का इंपैक्ट डालता है सोसाइटी के ऊपर। और इसी के साथ में जो फिल्म मेकर है उनका नाम है गिरीश कासरवाली, ठीक है। तो इनका नाम आप लोग याद रखते हैं, आगे क्वेश्चन ही बनेगा। आर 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 के बारे में सुना है ना, ठीक है। उनका जो गाना था नाटू नाटू, वो किसके द्वारा बेसिकली लिखा गया था, ये आप लोगों को बताना है। देखता हूं कौन इसका सही आंसर देता है, ठीक है। इसको जरूर अटेम्प्ट करिएगा, ठीक है, क्योंकि इससे पता चलेगा किस तरीके से आप लोग चीजों को लेकर चल रहे हैं सही डायरेक्शन में। बाकी कई सारे बच्चे जो हैं वो नोट्स को लेकर काफी सारे परेशान हैं, सर नोट्स दे दो, नोट्स दे दो, क्लास देख लो, नोट्स को खा के मरोगे। <laughs> आज आप लोगों को सारे नोट्स मिल जाएंगे। जो pdf रहेगी उसके लिए डिसाइड किया है कि हिंदी और इंग्लिश में आप लोगों को अलग-अलग pdf प्रोवाइड कराई जाएगी। ये रहेगी स्टडी लवर जो ऑफिशियल चैनल है, यहाँ पर आप लोगों को मिलेगी, ठीक है। pdf रहेगी कंप्लीट, ठीक है। इसी के साथ में जो नोट्स रहेंगे जिसको आप लोग एज ए सर्च कर सकते हो, तो उसके लिए आप लोगों को मैंने बताया था कि आप लोगों के लिए है एस एल वी पीडिया, ठीक है। तो ये दो चैनल आप लोगों के मेन रहने वाले हैं। एस एल वी पीडिया पर बाकी सारे नोट्स आप लोगों को मिल जाएंगे। डेली एक आर्टिकल पढ़ने के लिए भी आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा। वो सब चीजें आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी एस एल वी पीडिया के ऊपर में। सारे के सारे एडिटोरियल का एक प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में आप लोगों को यहाँ पर सर्चेबल नोट्स मिल जाएंगे और जो pdf मिलेगी वो यहाँ पर मिलेगी। दोनों के जो चार्जेस हैं वो है पाँच पाँच हजार रुपये, ठीक है। इनको मैं प्राइवेट करने जा रहा हूँ, पाँच पाँच हजार रुपये जो है वो पेमेंट करना है। इसके बाद में आप लोग इनको ज्वाइन कर पाओगे, क्योंकि पाँच से, पाँच से सात लोग लगे हुए हैं इसके पीछे, तब जाकर यहाँ पर ये चीजें कंप्लीट हो पा रही है। तो इतना कॉस्ट करना पड़ेगा। और ये एक टाइम का पेमेंट है, पांच हजार रुपये एक टेलीग्राम का देना है, पांच हजार दूसरे का देना है, टोटल मिलाकर दस हजार का है, पर लेकिन दस हजार लाइफ टाइम है। इसके बाद में आप लोग कुछ भी पेमेंट नहीं देना है, ठीक है। तो ये आप लोग सोच लेना, क्योंकि करंट अफेयर जो है इतना तो बनता भी यार, रात को जग रहे हैं चार चार पांच पांच आदमी आप लोगों के लिए इतना काम कर रहे हैं, इतना तो पेमेंट बनता भी है, है कि नहीं? मतलब हद कर दी ना बिल्कुल, गिरने की भी एक हद होती है। क्या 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 बोलने लग जाते हो यार, है कि मतलब करंट अफेयर की pdf इसलिए नहीं दे रहा कि सर इससे पैसा कमाएंगे। अब कुछ तो मतलब यही रह गया कि यार इतने दिनों से मेरे साथ में कनेक्ट हो, कुछ तो समझने की कोशिश करो कि मतलब मेरा नेचर भी नहीं समझ पा रहे हो आप लोग कि मैं कैसा इंसान हूँ आज तक। इतनी घटिया बात बोल दे रहे हो कि सर करंट अफेयर के पैसे कमाने इसलिए करंट अफेयर नहीं दे रहे हो। आज तक कोई करंट अफेयर का पैसा लिया आप लोगों से? आप लोग ये बताइए। एप्लीकेशन के ऊपर जो सारी क्लास चल रही है ना, वहां पर आठ से नौ टीचर लगे हुए हैं, ऊपर वहां पर कंटेंट क्रिएट करने वाली टीम है, टेस्ट सीरीज क्रिएट करने वाली टीम है, कस्टमर केयर वाली टीम है। अगर आप लोगों को बोलूं कि मेरे साथ में काम करना स्टार्ट कर दो, फ्री में कर दोगे क्या काम? या फिर आप लोगों के घर वाले आप लोगों को अलाउ कर देंगे कि हाँ फ्री में अपना टाइम वेस्ट करता रहो कि घर का क्या खर्चा कैसे चलेगा?
उनके लिए यार वहां पर फीस रखी है, और वो भी इस क्वालिटी के कोर्स की इतनी कम फीस। अगर पूरे देश के अंदर में कोई आप लोगों को प्रोवाइड करा दे इस क्वालिटी का कोर्स इतनी कम फीस में, इतने अफोर्डेबल, मोस्ट अफोर्डेबल इस क्वालिटी के साथ में, तो मुझे बता दो आके आप लोग यहाँ पर। हर एक टीचर जो है वो आठ आठ दस दस साल का एक्सपीरियंस लिए बैठा है। सब्जेक्ट की क्वालिटी देखो जाकर, टेस्ट सीरीज की क्वालिटी देखो आप लोग जाकर, और इसके मतलब कुछ भी यार, कुछ तो सोचा करो, कुछ तो सोच समझ के बोल दिया करो। कभी कभी तो मन लगता है कि मतलब ये मैं उनके लिए बोल रहा हूँ कि जो मेरे साथ में लंबे समय से जुड़े हुए हैं, ऐसी बात बोलते हो कुछ तो शर्म करो, हैं कि यहाँ पर इस तरीके से आप आंसर राइटिंग वाले के लिए बोला है, वहां पर क्यों बोला है। एक तो सबसे बड़ी बात ये थी कि वहां पर जो आंसर राइटिंग करने जाते हैं बेसिकली बच्चे, मैं चाहता हूं वहां पर सीरियस बच्चे इकट्ठा हों, ठीक है, क्योंकि वहां पर कई सारी लड़कियां भी रहती हैं, वो कई बार मेल करती रहती है सर छेड़खानी हो रही है, तो four double nine life time के लिए है यहाँ पर। आप लोग ये सोचिए, मैंने कहा वहां पर कम से कम सबके एक अकाउंट नंबर रहेगा, फिक्स इन्फॉर्मेशन रहेगी, कोई बदतमीजी करेगा तो उसको रोका जा सकता है, इसलिए यहाँ पर इसको स्टार्ट किया था। तो मतलब कुछ भी यार, ये सारे के सारे जो नोट्स रहेंगे द Hindu की सारी चीजें ये फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचने वाली है दोनों टेलीग्राम पर, कंप्लीटली प्रिंटेबल फॉर्म में भी और सर्चेबल फॉर्म में भी। एक भी रुपया देने की जरूरत नहीं है कोई भी टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। और इसको अगर कोई बेचता हुआ पाया जाता है अगर इस मटेरियल को उठा के, तो मुझे बता देना, उसकी मुंडी मैं मरोड़ दूंगा फिर, ठीक है। आज शाम तक सारी चीजें अपडेट हो जाएंगी, एंजॉय करो और इसी बात पर ठोको लाइक, ठीक है। <laughs> तो थोड़ा सा यार ट्रस्ट किया करो थोड़ा सा, ठीक है। तो टीम है पूरी लगी हुई है, पर फिर भी आप लोग सोचो कि इस तरीके से चीजें कोशिश करेंगे जितना अच्छे लेवल पर चीजें प्रोवाइड कराई जाए, मैक्सिमम आर्टिकल कवर किए जाएंगे ताकि चीजों को आप लोग अच्छे से एंजॉय कर सको, ठीक है। तो इसी तरीके से एंजॉय करते रहिए, पर सपोर्ट जरूर प्रोवाइड कराइए ताकि टीम का भी मोटिवेशन बना रहे, ओके। दोस्तों, इंसान धरती पर एक ऐसा प्राणी है जिसकी भूख जो है वो मरने के लिए कभी तैयार नहीं होती और वो हमेशा बढ़ती चली जाती है। धरती पर हम लोगों ने धरती में कुएं खोदकर हम लोगों ने तेल निकाले, कहीं से हम लोगों ने कोयला निकाला तो कहीं से आयरन और निकाला। अभी फिलहाल नासा का एक प्रोजेक्ट ऐसा है जो कि आसमान में जाकर एस्ट्रॉयड में से एक पर्टिकुलर 250 ग्राम का पार्ट कट करके लेकर आया और इसको एक तरीके से स्पेस माइनिंग का भी नाम दिया गया कि आने वाले टाइम में इसका कमर्शियल कंपोनेंट इस प्रोजेक्ट का ये बताया जा रहा है कि स्पेस में भी माइनिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी। मुझे सुनकर बड़ी ऐसी है <laughs> प्रोजेक्ट बड़ा शानदार है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरे आर्टिकल को आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, देखकर आप लोगों को मजा आएगा। ये यहाँ पर एक छोटी सी चीज आप लोगों को दिख रही है, पता है क्या है? ये कैप्सूल है। इसको थोड़ा सा जूम कर कर जब आप लोग देखेंगे तो ये कैप्सूल कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये कैप्सूल नासा का एक प्रोजेक्ट है जिसके बारे में अभी मैं आप लोगों से बात करूंगा। वो लगभग पृथ्वी से ये एक लाख किलोमीटर की डिस्टेंस से उसने ये यहाँ से ऊपर से फेंका और यहाँ पर ये यूएसए के एक पर्टिकुलर एरिया में आकर यहाँ पर ये कैप्सूल जो है गिरा। ये पर्टिकुलर जो यूएसए का जो एरिया है जहां पर ये कैप्सूल आकर गिरा, इस कैप्सूल को फिर इस तरीके से रैपर में लपेटा गया और इसको रैपर में लपेट कर फिर जाकर इसके ऊपर स्टडी करने की बात की जा रही है। ये जितना बड़ा दिख रहा है इतना बड़ा इसके अंदर बेसिकली सामान नहीं है। 250 ग्राम, 250 ग्राम एक इंसान मूंगफली खा जाता है लेकर <laughs> दुकान पे से, ठीक है।
अभी मुद्दा क्या है, पूरा प्रोजेक्ट आप लोग समझिए। नासा ने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, ये प्रोजेक्ट जो इसके द्वारा लॉन्च किया गया था 2016 में, और इस प्रोजेक्ट के थ्रू नासा ने क्या किया था, ये कुछ ऐसा देखिए, ये है एस्ट्रॉयड। एस्ट्रॉयड जो है वो आसमान में घूम रहा है, और नासा का ये जो प्रोजेक्ट था जिसका नाम था ओसिरिस रेक्स, तो ये प्रोजेक्ट ने क्या किया, इस एस्ट्रॉयड में से सैंपल लिए, और सैंपल कैसे लिए, कुछ इस तरीके से लिए, यहाँ पर इस तरीके से जाकर टकराया, टकराने के बाद में यहाँ से भरा इसके अंदर में और अपना पार्ट उठाया और फिर यहाँ से निकल लिया। तो ये कोई ऐसा नहीं है कि यहाँ पर बहुत ही आसानी से कोई एक जगह टिकी हुई चीज थी। यहाँ पर एक एस्ट्रॉयड के बारे में बात की जा रही है जो कि पृथ्वी से काफी ज्यादा डिस्टेंस पर, वहां पर जाकर इस तरीके से सैंपल उठाना, सैंपल को कलेक्ट करना, फिर इसके अंदर में लेकर जाना, और कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसके द्वारा ये सैंपल जो है कलेक्ट किए गए। ये प्रोजेक्ट 2016 में पृथ्वी से छोड़ा गया था इस पर्टिकुलर एस्ट्रॉयड के लिए जिसका नाम है बेनू। तो बेनू एस्ट्रॉयड पर यहाँ पर ये पहुंचता है और फिर वहां से सैंपल कलेक्ट करता है। और सैंपल कलेक्ट करने के बाद में इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या है, सैंपल कलेक्ट करने के बाद में उसको जमीन पर फेंक दिया कि लो तुम अपना काम कर लो और मैं चला दूसरी जर्नी पर। यानी कि ये पर्टिकुलर जो प्रोजेक्ट है जिसका नाम था ओसिरिस एक्स, इसकी फुल फॉर्म क्या है, इसको बोलते हैं original spatial interpretation resource identification. ये सारे अलग-अलग शब्द हैं, ठीक है। इसी के साथ में सिक्योरिटी रिगोलिथिक एक्सप्लोरर 2016 में यहां पर छोड़ा गया था, उस टाइम पर इसका नाम ये था, पर लेकिन फिलहाल के टाइम पर इसका नाम चेंज हो चुका है। क्यों? क्योंकि ये टाइगर जिंदा है, देखा है, एक मिशन छोड़कर टाइगर दूसरे मिशन पर जा लिया, तो ये भी अब ये मिशन इसका कंप्लीट हो चुका है, अपना छोड़कर इसको धरती पर, अब ये नेक्स्ट मिशन पर निकल गया है। अब नेक्स्ट मिशन है इसका दूसरे पर्टिकुलर जो एक एस्ट्रॉयड है उसके लिए, उसके बारे में मैं अभी आप लोगों से बात करूंगा। इसलिए इसका ओसिरिस एक्स रिएक्स से नाम चेंज कर कर Osiris A P E X कर दिया गया है, ए पी ई एक्स अवतार इसके आगे लगा दिया है। तो यानी कि क्योंकि दूसरे पर्टिकुलर जो प्रोजेक्ट के लिए निकला है तो इसलिए इसका नाम भी यहां पर आप लोगों को चेंज होता हुआ नजर आएगा। इसी के बेसिस पर इसका नाम जो है वो चेंज कर दिया गया है फिलहाल के टाइम पर। तो यानी कि कहने का मतलब यहां पर ये, ये अपने ही आप में इतना खतरनाक प्रोजेक्ट देखने को मिलेगा। अब तक हम लोग क्या कर रहे थे, चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करा रहे थे। अब यहां से ऐसे इकट्ठा करके एक कैप्सूल में डालकर धरती पर इतना सामान भेजा जा चुका, तो ये काफी खतरनाक चीज है। अब जो नेक्स्ट इसकी जर्नी हो चुकी है वो 2029 में कंप्लीट होगी, और ये जाने वाला है किसके ऊपर, एक और एस्ट्रॉयड जिसका नाम है अपोस्फिस। अपोस्फिस के बारे में आगे अभी आप लोगों से मैं बातें करूंगा तसल्ली में। पहले यहां पर ये जो प्रोजेक्ट अभी इनका कंप्लीट हुआ है, इसके अंदर से जो 250 ग्राम का ये मटेरियल है उसको इकट्ठा करके अभी यहां पर उसके ऊपर स्टडी की जाएगी अभी प्रेजेंट टाइम पर, और आगे फ्यूचर के लिए रख दिया जाएगा। आखिर क्यों ये सब किया जा रहा है? इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये जो एस्ट्रॉयड होते हैं ये हमारा जो पूरा सिस्टम है, बेसिकली सोलर सिस्टम है, उसके अंदर में घूमते हुए छोटे-छोटे ये पत्थर आप लोग बोल सकते हो, कुछ इस तरीके के जैसे आप लोगों को यहां पर ये दिख रहा है। तो ये हमारी पृथ्वी के साथ ही बेसिकली बने थे जिस टाइम पर हमारी पृथ्वी बनी थी।
तो साइंटिस्ट यहाँ पर इसके थ्रू यहाँ पर ये पता चल, लगाना चाह रहे हैं कि हमारी पृथ्वी का फॉर्मेशन कैसे हुआ, जिस तरीके से ये एस्टेरॉयड बने हैं तो इनके अंदर में क्या-क्या चीजें देखने को मिलती हैं। तो ये काफी अच्छी एक ऐसी बात है जिसके थ्रू यहाँ पर ये चाह रहे हैं कि इसका अंदाजा लगा जाए, ठीक है। जो यहाँ पर अभी जो जा रहा है बेसिकली एपोस्फिस के पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा वो पर्टिकुलर ऐसा एस्टेरॉयड है जो फिर काफी लार्ज स्केल पर सिलिका देखने को मिलेगी, सिलिका रिच है यहाँ पर ये। तो इसके बारे में जब पता चलेगा और बातें आप लोगों के सामने निकल कर आएगी, पर उसके लिए आप लोगों को अभी लगभग सात साल और इंतजार करना पड़ेगा। तो ये टॉपिक सात साल बाद फिर से पढ़ाऊंगा, याद रखना। अच्छा, सात साल तक कौन मेरे साथ में कनेक्ट रहने वाला है ये बताइए <laughs> और कौन अब तक कनेक्ट है? मतलब लगभग दो हज़ार सोलह में चीजें स्टार्ट हुई थी, तो सात साल तो हो चुके हैं। <laughs> हमारा प्रोजेक्ट भी दो हज़ार सोलह में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और यहाँ पर नासा का ओसिरिस ये है, ये भी दो हज़ार सोलह में स्टार्ट हुआ था। तो सात साल में यहाँ पर इसने ये काम किया, अपना ये प्रोजेक्ट लेकर आया, अब सात साल के लिए निकल चुका है। तो यहाँ पर अब फिर से इसको मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा सात साल बाद। तो कौन कौन यहाँ पर कनेक्ट रहने वाला है वो यस लिखिएगा, और जो बोल रहा है कि बस एक जब एग्जाम निकल जाए उसके बाद नहीं मुझे करंट अफेयर खोल के भी देखना कभी, ऐसा भी कोई है क्या? वो बोलना कि नहीं देखना है सर अब। <laughs> चलिए ठीक है, बताइएगा जरूर। अभी इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये जो एस्टेरॉयड है ना, ये एक पर्टिकुलर बेल्ट होती है। अगर बात करें मेनली जो काफी फेमस है और कई बार यहां से इसके बारे में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान से सुनिएगा। एस्टेरॉयड बेल्ट होती है और ये नहीं कि अकेले ही होते हैं, लगभग नौ लाख से भी ज्यादा एस्टेरॉयड जो है वो आप लोगों को घूमते हुए नजर आ जाएंगे हमारे सोलर सिस्टम के अंदर में। उनमें से पहला जो सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा एस्टेरॉयड आप लोगों को देखने को मिलेंगे वो एक बेल्ट है जो कि मार्स और जुपिटर के बीच में आप लोगों को देखने को मिलती है, जिसको एस्टेरॉयड बेल्ट बोलते हैं। तो ये एस्टेरॉयड बेल्ट जो है ये यहां पर आप लोगों को दिखाई देगी। ये नंबर वन टाइप का एस्टेरॉयड हो गया, यानी कि ये एस्टेरॉयड हो गया नंबर एक टाइप का आप लोग बोल सकते हो। दूसरे नंबर टाइप का जो एस्टेरॉयड है वो आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, ये है ट्रोजन एस्टेरॉयड। ट्रोजन एस्टेरॉयड क्या होता है, जैसे मैंने बोला मार्स और जुपिटर के बीच में एस्टेरॉयड बेल्ट होती है, इसी के साथ में जुपिटर के आगे और पीछे भी यहां पर इस तरीके के आप लोगों को यहां पर बहुत सारे पत्थर नजर आएंगे, छोटे-छोटे उल्कापिंड नजर आएंगे। तो ये होते हैं ट्रोजन बोलते हैं इनको, यानी कि ये जुपिटर की ही कक्षा में आप लोगों को नजर आते हैं। और ये जो होते हैं एस्टेरॉयड बेल्ट वो मार्स और जुपिटर के बीच में नजर आते हैं। तो ये दूसरे नंबर के हो गए जिसको ट्रोजन एस्टेरॉयड बोलते हैं। अब इंटरेस्टिंग फैक्ट है आप लोगों का यहां पर, ये याद रखना और इसके ऊपर स्टार लगा लेना। जो एपोस्फिस मिशन के लिए अभी यहां पर ये जा रहा है, जो आप लोगों का नासा का ओसिरिस जो बेसिकली एपीईसी, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये किसके लिए जा रहा है, ये जा रहा है एपोस्फिस के लिए। और ये एपोस्फिस ये रिसेंटली अभी बहुत ही एक ऐसा इनफेमस बेसिकली आप लोग एस्टेरॉयड बोल सकते हैं जो कि पृथ्वी के काफी पास से गुजरता है और कई बार तो ये लगता है कि पृथ्वी से ये टकरा भी सकता है, ऐसा भी खतरा कई बार देखने को मिलता है। तो यानी कि अब इस पे से यहां पर ये इस तरीके से डेटा को कलेक्ट करेगा और फिर उसको पृथ्वी पर लेकर आएगा यहां पर ये पर्टिकुलर मिशन। तो ये काफी इंटरेस्टिंग है, यानी कि पृथ्वी के जो नियरेस्ट जो बेसिकली यहां पर ये एस्टेरॉयड है इनका एक अलग नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो तीसरे टाइप के एस्टेरॉयड हैं और इनको बोला जाता है नियर अर्थ एस्टेरॉयड। ठीक है, पहला हो गया एस्टेरॉयड बेल्ट, दूसरा हो गया ट्रोजन और तीसरा हो गया नियर अर्थ एस्टेरॉयड। अब जो ये नेक्स्ट मिशन यहां पर इन्होंने भेजा है जो कि टू थाउजेंड 29 में यहाँ पर लेकर आने वाला है। ये किसके लिए गया है? ये नियर अर्थ एस्ट्रॉइड के लिए अब यहाँ पर पहुंचा है यहाँ से निकलकर। तो ये आप लोगों के लिए यहाँ से डेटा कलेक्ट कर कर यहाँ पर पृथ्वी पर लेकर आने वाला है। तो साइंस एंड टेक के फील्ड में ये काफी शानदार एक तरीका एक्सपेरिमेंट आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो, जो इस पर्टिकुलर मिशन के तहत यहाँ पर चीजें स्टार्ट की गई थी। यानी कि 2016 से स्टार्ट हुआ था, 2023 में यहाँ पर ये बेनू पर पहुंचा, वहां से 250 ग्राम जो है मटेरियल उठाया, उसको धरती पर फेंक दिया। अब दूसरे मिशन के लिए निकल गया जो कि यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये है एपोस्फिस। अब यहां से 2029 में यहां से डेटा कलेक्ट करेगा और फिर देखते हैं आगे क्या इसकी महिमा मंडल आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर लेकिन तीनों जो एस्ट्रॉइड मैंने बताए हैं उनके बारे में आप लोग कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पहला एस्ट्रॉइड बेल्ट हो गया, दूसरा ट्रोजन हो गया जो कि जुपिटर वाले एरिया में देखने को मिलता है, और तीसरा मैंने आप लोगों को बता दिया, इसको बोलते हैं नियर अर्थ, जो कि जो एपोस्फिस है, जिसके लिए अब यहां पर यह प्रोजेक्ट जा रहा है। तो ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि बड़ी फ्रीक्वेंटली आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और बाकी हमारे जो पर्टिकुलर सोलर सिस्टम है उसके अंदर में आप लोगों को जो टोटल ग्रह देखने को मिलते हैं वो कितने हैं, वो टोटल मिलाकर आप लोगों को आठ ग्रह देखने को मिलते हैं। आठ, ये तो सर नौ हुआ करते थे, नौ हुआ करते थे, पर लेकिन अब इसमें से प्लेटो को जो है एग्जिट एंटर एग्जिट करा दिया गया है, इसको आउटसाइड छोड़ दिया गया है, क्योंकि ये ऐसी सिचुएशन क्रिएट नहीं कर पाया कि इसको ग्रह बोला जाए, यानी कि सेंट्रलाइज मास फोर्स को इकट्ठा कर सके, अपने आसपास के एरिया को क्लीन कर सके। और एक तरीके से ना जो कंडीशन है यहाँ पर बेसिकली ज्योग्राफी की एनसीईआरटी में भी आप लोगों ने पढ़ी होगी, तो ये वो कंडीशन फुलफिल नहीं कर पाया। अच्छा, वो कंडीशन नीचे लिखिए कमेंट बॉक्स में, देखता हूं कौन लिख पाता है। पहले एक बार वीडियो को पॉज कर कर आप लोग बता दीजिए कि आप लोग इसको किस तरीके से डिफाइन करेंगे, फिर मैं आप लोगों को बताता हूं कि कोई भी प्लैनेट को प्लैनेट क्यों बोला जाएगा। प्लैनेट को प्लैनेट बोलने के लिए तीन कंडीशन नॉर्मली यहां पर बोली जाती हैं, और याद रखना जो भी प्लैनेट ये तीन कंडीशन फॉलो करेगा उसी को यहां पर आप लोग इस पर्टिकुलर कैटेगरी में रखेंगे, पर प्लूटो यहां पर ये फॉलो नहीं कर पाया। पहली कंडीशन तो ऐसी है कि आप लोगों के पास में साइज जो है अच्छा खासा होना चाहिए, ताकि आप लोगों के पास में एक अच्छी खासी ग्रेविटी हो, यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स हो जिसकी वजह से आपका जो साइज हो वो आप लोगों को गोल आकार में रख सके, ग्रेविटेशनल फोर्स बांध के रख सके। दूसरा, ग्रेविटी इतनी भी हो कि आसपास के जो आप लोगों के पास में कण हैं उनको भी आप लोग अपने पास में खींच सको, अपने आसपास का एनवायरनमेंट क्लियर कर सको, ऐसा ना लगे कि दुनिया भर के आपके आसपास में भी घूम रहे हैं, उसको अपने पास में आप लोग चिपका के अपनी एक शेप क्रिएट कर सको, ठीक है। और तीसरा क्या है, वो सूरज के चारों ओर यहां पर चक्कर लगाता हुआ नजर आता है। तो सूरज के चारों ओर चक्कर भी लगा रहा था, पर लेकिन यहां पर इसकी ग्रेविटी आप लोग ऐसा नहीं देखने को मिलेगा, आसपास को क्लियर करे, हालांकि अपने आप को तो ये एक गोले साइज में लाया, पर तीसरे वाली कंडीशन फुलफिल नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। इसी के साथ में क्यूपर जो बेल्ट होती है ये याद रखिएगा, ये एक्सो प्लैनेट वाली कैटेगरी में आप लोगों को चीजें देखने को मिलती हैं जब हमारे प्लैनेटरी सिस्टम से बाहर हम लोग चले जाते हैं, तो ये आप लोग बेसिकली बेसिक इंफॉर्मेशन आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं। तो साइंस एंड टेक का काफी इंटरेस्टिंग आर्टिकल था। तो अभी यहाँ पर आप लोगों को अलग अलग एस्ट्रॉइड पर खुदाई होती हुई नजर आएगी। चांद पर तो हम लोग कर ही रहे हैं, मंगल पर भी कर रहे हैं, अभी आगे और कंडीशन आप लोगों को देखते हुए नजर आएंगे। तो साइंस एंड टेक जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होता है अगर देखा जाए तो, है कि नहीं? कुछ नया जानने को मिला।
कि धरती पर ऊपर से कैप्सूल फेंक, फेंका गया और इसमें से अब चीजें इकट्ठी की गई, इस तरीके से डेटा इसने यहाँ से इकट्ठा किया। ये है ना काफी इंटरेस्टिंग अगर देखा जाए तो। एक ऐसा नहीं कि रुका हुआ था, सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो मुझे लगी, ये रुका नहीं है भाई साहब, ये घूम रहा है बाकायदा वहां पर अपने एरिया में और उसको जाकर उसके ऊपर से डेटा कलेक्ट कर कर ये भाई साहब लेकर आ रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी कितना ज्यादा एडवांस कर चुकी है, यहां से आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है। तो फीडबैक जरूर देना, बताना कैसा लगा आप लोगों को ये आर्टिकल, और कोई दिक्कत समस्या परेशानी हो तो बताना, उसको दूर किया जाएगा, ठीक है। दोस्तों ये जो टॉपिक है ये काफ़ी चिंता करने वाला एक मुद्दा आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, और ये ऐसा नहीं कि अभी न्यूज़ में आ रहा है। अगर आप लोग मेरे साथ में कनेक्टेड हैं तो आप लोगों को याद होगा लगभग जनवरी फरवरी में हम लोगों ने ये टॉपिक डिस्कस किए थे कि हमारे देश के अंदर में, उत्तराखंड के अंदर में, जोशीमठ वाले रीजन के अंदर में घर जो है वो इस तरीके से टूटते हुए नजर आए, उनके बीच में दरारें पड़ती हुई नजर आई और कुछ ऐसे भव्य दृश्य देखने को मिले जिसकी वजह से लोग जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा सहम गए। तो इतने भव्य जो दृश्य थे यहाँ पर, ये कहीं पर तो ऐसे थे कि घर के बीचों बीच में से जो है वो दरार निकल कर चली गई। तो ऐसा लग रहा था कि लोगों को ये हो क्या रहा है, मतलब एक ज़मीन फट रही है, ऐसा लग रहा है कि सारे ज़मीन फटेगी और घर उसके अंदर में समा जाएंगे, ऐसा कुछ यहाँ पर देखने को मिला। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह निकल कर आई कि जब से लेकर यहाँ तो ये चीज़ें डिस्कस कर ही रहे थे, तो उसी टाइम पर हमारे देश के अंदर में जगह-जगह लोकेशन पर ये बातें उठने लगी कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है। और अलग-अलग एरिया में रहने वाले देश के साइंटिस्ट, जैसे कि अगर साउथ इंडिया में आप लोग जाओगे तो केरला के अंदर भी आप लोगों को लैंडस्लाइड वाले मुद्दे देखने को मिलेंगे, इवन तमिलनाडु के अंदर भी काफ़ी लार्ज स्केल पर। और यहाँ पर बात की जा रही है हिमालयन रीजन के बारे में, यहाँ पर तो सबसे ज़्यादा चीज़ें देखने को मिलती है। इसका रीज़न समझने के लिए आप लोगों को एक बड़ा ही प्यारा सा मैं एक, एक पिक्चर दिखाऊंगा, ये पर्टिकुलर वीडियो है। ये देखिए कैसे हमारी पृथ्वी बनी है, ये यहाँ पर ये दिखा रहा है। अगर ध्यान से आप लोग देखोगे तो पहले एक पेंजिया था पूरा ये, फिर इसमें से टूटकर अलग-अलग कॉन्टिनेंट जो है वो अलग हुए। ये अपनी प्यारी कंट्री आप लोगों को यहाँ से निकलती हुई नजर आएगी। देखिए यहाँ पर ये भारत है, यहाँ से निकल कर चला। जैसे जैसे भारत यहाँ से निकल कर चला और यहाँ पर जाकर मिलेगा तो यहाँ से एक बेसिकली पहाड़ी का निर्माण होता है जिसको आप लोग हिमालय बोलते हो। तो जो हिमालय है यहाँ पर ये इस तरीके से बना और ये आज तक भी बनता हुआ जा रहा है, आप लोग ऐसा बोल सकते हैं। सेम चीज आप लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में देख सकते हैं। तो मतलब कि जो ये फॉर्मेशन हुआ हिमालय का, तो हिमालय जो है एक तरीके से ये एक नई पहाड़ी आप लोग बोल सकते हो जो कि बहुत पुरानी नहीं है। तो इसकी वजह से यहाँ पर इसके अंदर में बहुत कुछ आप लोगों को देखने को मिलेगा, मिट्टी भी देखने को मिलेगी, कंकड़ पत्थर भी देखने को मिलेंगे आप लोगों को, यहाँ पर चट्टाने भी देखने को मिलेगी। तो जब कोई ऐसी पहाड़ी के ऊपर अगर जाकर रहना स्टार्ट करता है तो आप लोग देखिए वहां पर अलग-अलग तरीके की कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी की जा रही है, होटल बनाए जा रहे हैं टूरिज्म के लिए, वहां पर बहुत लार्ज स्केल पर आज के डेट में ढांचागत विकास किया गया है, सड़कें बनाई गई हैं, इवन रोपवे तक बनाए गए हैं एक जगह से दूसरी जगह पर आप लोग बेसिकली यात्रा करने के लिए। तो फिलहाल के टाइम पर दिक्कत ये निकल कर आ गई है कि जो यहाँ पर पिछले कुछ टाइम में कंस्ट्रक्शन किया गया है उसकी रिपोर्ट सामने निकल कर आई है और उस रिपोर्ट में कई सारे चौंकाने वाले जो फैक्ट है वो सामने रखा है। रीजन क्या है, कुछ दिनों पहले अभी नैनीताल के अंदर में भी एक घर जो था वो यहाँ पर लुढ़क कर नीचे आया और इसकी वजह से यहाँ पर उस पर्टिकुलर एरिया में एक तरीके से बोल सकते हैं कि लोगों के जहन में बैठ गया कि यहाँ पर भी जोशीमठ वाली कंडीशन देखने को मिलने वाली है।
तुरंत प्रशासन ने क्या किया, वहां पर क्रॉस के निशान लगाए उन घरों के ऊपर और लोगों को वो घर जो है वो खाली करने के लिए बोल दिया ताकि कोई दुर्घटना ना घटे, किसी इंसान की जान न जाए। और तब से लेके जब जोशीमठ वाला फंडा था तब से लेके अब तक का अगर आप लोग पूरा एक पैटर्न समझने की कोशिश करोगे, इसके पीछे की सिचुएशन मैं आप लोगों को बताऊंगा, पर लेकिन एक बार समझने की कोशिश करो। जैसे यहाँ पर ये बेसिकली हिमालयन पर्वत जो है वो बना, टेथिस सी आप लोगों ने नाम सुना होगा, वो खत्म हुआ। इसी तरीके से यहाँ पर ये होता कैसे है, ये प्लेट है, इस तरीके से प्लेट आप लोगों को रगड़ती ही नजर आती है और जैसे ये प्लेट रगड़ेंगी एक दूसरे के पास में सटेंगी, वैसे ही यहाँ पर ऐसी त्रासदी आप लोगों को देखने को मिलेगी जो इन पिक्चर्स में आप लोगों को दिख रही है। यानी कि ये तो आप लोगों ने ज्योग्राफी की एनसीईआरटी में बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट है पढ़ा होगा आप लोगों ने कि अभी जो है हिमालय और बढ़ रहा है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये कि अभी वो प्रोग्रेसिव जोन में है, आने वाले टाइम में और सिचुएशन देखने को मिल सकती है। इसीलिए जब अपने देश के अंदर में आप लोग अर्थक्वेक जोन के बारे में जाकर सर्च करोगे तो जो हिमालयन वाला रीजन है इसको जोन फाइव में रखा गया है, यानी कि जोन फाइव और जोन फोर में जहां पर सबसे ज्यादा अर्थक्वेक आने की संभावनाएं देखने को मिलती है। सबसे बेवकूफी वाली बात मुझे यहां पर यह देखने को मिली, जब सरकार को पता है कि ये जोन फाइव में है तो यहां पर इतने लंबे समय से अवैध कंस्ट्रक्शन, अवैध निर्माण क्यों कराया गया। सबसे बड़ी बात तो यहां पर यह, जो रिपोर्ट अभी निकल कर आई ना, जो मैं बोल रहा हूं चौंकाने वाली रिपोर्ट है, वो सीधा सीधा इस पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर बात कर रही है कि इतने लार्ज स्केल पर वहां पर जब वो पांचवें जोन के अंदर आता है अर्थक्वेक के, यानी कि भूकंप के, तो फिर यहां पर इतनी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी क्यों की गई पिछले 10-20 सालों में, मतलब बेइंतहा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी की गई। और खासकर दिल्ली के पास में, दिल्ली हमारी कैपिटल है, तो यहां से टूरिज्म का तांता बना रहता है, वहां पर लाइन टूटती नहीं है, ऐसा आप लोग बोल सकते हो। लोग लाइफ एंजॉय करने के लिए चलो नैनीताल घूम कर आते हैं। आप लोगों ने थ्री इडियट में भी नैनीताल को देखा होगा, लेखों का शहर बोला जाता है बेसिकली नैनीताल को। पॉपुलेशन का प्रेशर इतना ज्यादा बढ़ गया कि लोगों ने रिजोर्ट बनाए और पता नहीं क्या क्या अय्यासी भरी जिंदगी जीने के लिए अपनी लाइफ जो है बेसिकली उसको आलीशान बनाने के लिए यहां पर इन्वायरमेंट की लाइफ को बर्बाद करते हुए नजर आए। इसी के साथ में यहां पर जो श्रिंकिंग की जो चीजें देखने को मिल रही है, इसमें मेन चीजें यही बताई गई है कि एक तो कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी, पॉपुलेशन का प्रेशर, टूरिज्म एक्टिविटी एक बेइंतहा, तो उसके ऊपर रोक लगाने की बात है। और बाहर से यहां पर आज के डेट में जो लोग आकर बस रहे हैं, जमीन खरीद रहे हैं और फिर घर बना रहे हैं, तो उसको भी रोकने की जरूरत है यहाँ पर। और जो ऑलरेडी यहाँ पर बने हुए हैं उनको किस तरीके से संभालना है उसकी भी बहुत ज्यादा जरूरत है यहाँ पर। ये बातें की गई बेसिकली यहाँ पर। सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा यार क्या आता है निकलकर कि कोई भी अगर कहीं पर इस तरीके की एक्टिविटी देखने को मिल रही है, सोचो वहां पर जैसे कोई घर फिसल के जाता है, किसी इंसान की जान चली जाती है और हमको पता है कि ये किस जोन में आ रहा है, उसके बाद भी जान चली जा रही है, तो ये बिल्कुल गलत बात है। इसके ऊपर हम लोगों को फोकस देना चाहिए कि इसको कैसे रोकना है। तो सबसे बड़ी बात अभी क्या निकल कर देखने को मिल रही है तो वो यही है, एक तो हाई कोर्ट के द्वारा जो रिपोर्ट थी वो पब्लिक के सामने रखी गई कि उसका रीजन क्या बताया गया। कई सारे बोल रहे थे कि एनटीपीसी का एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट था जिसकी वजह से यहाँ पर ये सारी चीजें देखने को मिल रही है, पर रिपोर्ट में उस प्रोजेक्ट के बारे में कहीं पर भी कोई जिक्र नहीं किया गया है।
तो अभी सिचुएशन क्या है, मैं थोड़ा सा अब कुछ और बातें आप लोगों को बताता हूं। अभी जो अथॉरिटी है उत्तराखंड की, खासकर स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट, वो यहां पर क्या कर रहा है, स्टडी कर रहा है कि क्या यहां पर अभी और कंडीशन देखने को मिल सकती है और किस तरीके से सब्स्टिट्यूट यहां पर इन लोगों का किया जा सकता है जो यहां पर आज की डेट में रह रहे हैं। हाई कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा था उस टाइम पर भी कि भाई साहब पता लगाओ कि ये चल क्या रहा है। जैसे कि आप लोग यहां पर देखिए, साफ साफ बोला था हाई कोर्ट ने, बोला था यहां पर कि पैनल बनाओ और जल्दी जल्दी बताओ कि आखिर यहां ये सिचुएशन देखने को क्यों मिल रही है। लोग जो हैं वो बेसिकली डर गए थे बहुत ज्यादा, ठीक है। तो रिपोर्ट में यहां पर एक तरीके से जो सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसने बात की, जो सबसे खतरनाक बात बोली है कि 99%, एक नहीं है 99% जो बिल्डिंग बनी है, ये मतलब सोचने के लिए मजबूर कर रही है एक तरीके से कि रियलिटी में एडमिनिस्ट्रेशन आंखें, आंखों पर पट्टी बांध के बैठ क्यों जाता है जब ऐसी हरकतें देखने को मिलती है। तो ये बोला कि 99% मतलब 50 बोल देता यार, 60 बोल देता, समझ में आता, 99% जो कंस्ट्रक्शन है वो कोई भी बिल्डिंग कोड को फॉलो नहीं करता है। जो बिल्डिंग कोड बनाए गए हैं कि किस तरीके से बिल्डिंग बनानी चाहिए, क्या सिचुएशन वहां पर होनी चाहिए, इससे आप लोग समझ कर देखिए। यानी कि 1% बिल्डिंग ऐसी है पूरे यहां पर इस पर्टिकुलर एरिया में जो कि उसके हिसाब से बनाई है। दूसरा, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हाइड्रोलॉजी वो इंफेसिस देता है यहां पर कि ड्रेनेज सिस्टम जिस तरीके से रोके जा रहे हैं, लैंड जिस तरीके से यूज की जा रही है, वो खतरनाक माहौल यहां पर क्रिएट कर रहा है। ये रिपोर्ट पब्लिक की नहीं जा रही थी, हाई कोर्ट ने प्रेशर डालकर इसको पब्लिक कराया कि एटलीस्ट लोगों को पता तो चले कि वो एक ऐसी जगह पर बैठे हुए हैं जो कभी भी फट सकती है और वो उसके अंदर में समा सकते हैं। तो ये बहुत ही फ्रजाइल रीजन है यहां पर। इस पे यहां पर सिटी जैसी इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना, बड़ी-बड़ी बिल्डिंग बनाना, ये बेहद गलत बात है। और कई सारी बालकोनी, एक तरीके कई सारी आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जिस तरीके से, जैसे कि अगर सिटीज के अंदर में आप लोग जाओगे तो बहुत छोटी-छोटी सोसाइटी बनी हुई है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे कई सारी इस तरीके की सोसाइटी डेवलप करने की कोशिश की जा रही थी और ये बोलने के लिए कि देखो हम लोग तुमको व्यू दे रहे हैं कैसा, ये है बेसिकली हिल फेसिंग या पहाड़ फेसिंग या फिर झील फेसिंग, इस तरीके से बोलते हैं ना, तो वो वाली बात है। और दुनिया भर का पैसा यहाँ पर उनसे चार्ज कर रहे थे। तो गवर्नमेंट ने अभी एक तरीके से सिटीजन को क्लियर इंफॉर्मेशन जो है वो रिस्क की प्रोवाइड करानी एक तरीके से स्टार्ट कर दिया है हाई कोर्ट के प्रेशर में। और इसके लिए सस्टेनेबल एक क्लियर बाउंड्री होनी चाहिए ताकि अगर कल को चलकर कोई ये सिचुएशन बने तो ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन होना चाहिए। मुझे सबसे इरिटेटिंग चीज क्या लगती है जब ऐसी कोई न्यूज में सुनता हूं, आप लोगों को देखने को मिलेगा, सबको पता है कि इस रीजन में इस टाइम पर जो है यहां पर बाढ़ यानी कि फ्लड आप लोगों को देखने को मिलेगी और वो हर साल आती है, हर साल आती है, मतलब पिछले 50-60 सालों से चली हुई आ रही है वो, और उसके बाद भी एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसका सोल्यूशन निकालने के लिए तैयार नहीं है। तो ये सबसे ज्यादा खतरनाक चीज है। एक बच्चा है जो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहा है, वो पेपर देता जा रहा है, उसको पता है कि हर बार फेल हो रहा है, हर बार फेल हो रहा है, हर बार फेल हो रहा है, और पिछले 3 4 4 5 सालों से लगा हुआ है, और वो अपनी जिस चीज में फेल हो रहा है उसको सुधारने के लिए तैयार ही नहीं है वो। तो यानी कि एक तरीके से ये बेइंतहा इग्नोरेंट वाली बात होती है, अपनी जिंदगी खुद बर्बाद करने वाली बात होती है। वही सेम काम यहां पर ग्राउंड लेवल पर एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा है और वही नॉर्मल काम नॉर्मली जो एक सीरियस स्टूडेंट नहीं होता है वो लगा रहता है, लगा रहता है, पर रियलिटी में जो रिक्वायरमेंट है वो काम करता हुआ नजर नहीं आता है। तो जरूरी है कि बैठकर ढंग से चीजों को तसल्ली में समझकर उसका सोल्यूशन निकाला जाए और चीजों को ढंग से इंप्लीमेंट किया जाए। सबसे इंटरेस्टिंग चीज तो मुझे ये लगी, एडमिनिस्ट्रेशन से ज्यादा है सतर्क तो यहाँ पर UPSC है। आप लोग देखो 2013 में क्वेश्चन क्या पूछा UPSC ने, बोला कि bring out the cause of four more frequent landslide in Himalayan than the Western Ghat, यानी कि हिमालयन रीजन में ज्यादा लैंडस्लाइड होती है as compare to Western Ghat के अंदर में। तो आप लोग खुद सोचिए, यहाँ पर ये खुद बता रहा है कि ये जो हिमालयन वाला रीजन है यहाँ पर ज्यादा लैंडस्लाइड हो रही है as compare to Western Ghat, क्योंकि वेस्टर्न घाट में भी केरला के अंदर में लैंडस्लाइड देखने को मिली थी। और इसी पैटर्न पर सेम क्वेश्चन 2017 में पूछ लिया UPSC की। अगर पेपर आप लोगों ने अब की बार उठाकर देखे होंगे ना, एक चीज आप लोगों ने फील की होगी कि सोशल कोज पर काफी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि समाज में किस तरीके से कई सारी चीजों के ऊपर आप लोगों ने जब डिबेट डिस्कशन सुना होगा उस टाइम पर मैंने सारी चीजें अच्छे से एक्सप्लेन की थी आप लोगों को, और ये बताने की कोशिश की थी कि कैसे हम लोग इन चीजों को इग्नोर करते रहते हैं और at the end of the day यही चीजें हमको बर्बाद करके जाती हैं। और वही आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, UPSC रेगुलर क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो लिखने की कोशिश करना लैंडस्लाइड के बारे में अगर आप लोगों से पूछ रहे हैं, कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। इंसानों के द्वारा की गई हरकतें, अर्थक्वेक का आना, या फिर वहां पर उस पर्टिकुलर एरिया में सोइल का किस तरीके का पैटर्न है, किस तरीके से वहां पर प्लेट टेक्टोनिक्स जो एक्टिविटी होती है उसके बारे में भी आप लोग बता सकते हैं। और ये उदाहरण तो आप लोगों के सामने है ही है। और इसी के साथ में सिस्मिक जोन जो है, अर्थक्वेक प्रोन एरिया जो है, उसके बारे में भी आप लोग यहाँ पर जिक्र कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है यार, और आने वाले टाइम में फिर से न्यूज में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। लैंडस्लाइड के बारे में क्वेश्चन पूछे तो कंफ्यूजन आना नहीं है। आप लोग कई सारे पॉइंट्स जो है वो मेंशन कर सकते हैं, जैसे कि जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, हालांकि डेमो आंसर जो आप लोगों को दूंगा उसको तो आप लोग बेसिकली अच्छे से देख ही सकते हैं, पर ये पॉइंट्स आप लोग अपना लिखते टाइम आप लोग याद रखिएगा। जैसे कि बहुत ही ह्यूज रेनफॉल हो जाना, इसकी वजह से लैंडस्लाइड होती है। डिफॉरेस्टेशन होना, पेड़ का कटना, उसकी वजह से लैंडस्लाइड होती है। कोई वहां पर माइनिंग एक्टिविटी हो रही है, यानी खुदाई हो रही है, कोयला वगैरह निकाला जा रहा है या फिर आयरन ओर निकाला जा रहा है, उसकी वजह से देखने को मिलेगी। लैंड यूज का पैटर्न कैसा है, यानी कि किस तरीके से वहां पर सिटीज को डेवलप किया जा रहा है, अर्बनाइजेशन आप लोग बोल सकते हो। पुअर ड्रेनेज सिस्टम, यानी कि पानी की निकासी की व्यवस्था कैसी है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। उस एरिया की सोइल यानी कि मिट्टी या फिर रोक यानी कि चट्टान कैसी है, बहुत टाइट वाली है या फिर वो नहीं है जिसमें मिट्टी काफी ज्यादा रहती है। उस एरिया में वोल्केनिक यानी कि ज्वालामुखी फटने वाली चांसेस कैसे होते हैं, वो एरिया किस अर्थक्वेक प्रोन जोन के अंदर में आते हैं, ये सारे वो पॉइंट हैं जो कि आप लोग यहां पर इसके बारे में मेंशन कर सकते हो। और ये सारे के सारे पॉइंट जो हैं कहीं ना कहीं हम लोग को सतर्क करते हुए नजर आते हैं कि इन चीजों को सोच समझ कर ही हम लोग को आगे लेकर चलना चाहिए। बेसिक है पर इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजन आना नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा फ्यूचर में। और ये डिजास्टर मैनेजमेंट वाले टॉपिक के अंदर भी आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जैसे कि पहले भी पूछा गया है। तो इसलिए जैसे टॉपिक होते हैं वो आप लोगों को पहले सतर्क कर देते हैं कि आप फ्यूचर में हम आने वाले हैं, भाई साहब पेटी बांधकर तैयार रहना, ठीक है। तो ये था पूरा आर्टिकल। बाकी उत्तराखंड से कौन है बताना जरूर आप लोग।
दोस्तों ये जो आर्टिकल है ना, इस आर्टिकल को मैं आज का स्टार आर्टिकल का दर्जा दूंगा, पर लेकिन थोड़ा सा मैं राइटर से यहाँ पर गुस्सा भी हूँ। रीज़न क्या है कि ये आर्टिकल आखिर अब क्यों आया। ये आर्टिकल या तो आना चाहिए था मार्च में या फिर अप्रैल में या फिर आगे उसके बाद में आना चाहिए था। चलो हाँ भी अगर ये आर्टिकल नहीं लिखा गया तो ये आर्टिकल जी ट्वेंटी की जो मीटिंग हुई थी उसके जस्ट एक दो दिन के बाद में आना चाहिए था। तभी मुझे लगता है कि हाँ इस आर्टिकल को इज्जत दी गई है बेसिकली एग्जामिनर के उसके सॉरी राइटर के द्वारा। आखिर क्या है इसके अंदर में, मतलब बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल लिखा गया है। उन्हें कहते हैं कि जो भी काम करो तसल्ली में करो, तो मुझे लगता है कि बहुत ही तसल्ली में टाइम लेकर राइटर के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। और इसके अंदर में आप लोगों को हर एक चीज़ देखने को मिलेगी, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ से भी, मेंस के पॉइंट ऑफ से भी, इंटरव्यू में भी आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछे, और समाज की और दुनिया की दशा भी बताई गई है। तीन चार कॉन्सेप्ट बताए गए हैं, यानी कि लग रहा है कि पूरी किताब है ये एक तरीके से। ऐसा आर्टिकल आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ, सुनकर मजा आएगा। डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट आप लोगों को जानने को मिलेंगे, तो इसलिए पेटी बांध लो नहीं, पेटी ढीली कर कर आराम से लेट कर इसका पर्टिकुलर आर्टिकल का मजा लो, ठीक है। <laughs> आखिर मुद्दा क्या है, जी ट्वेंटी जो है उसके बारे में बात की जा रही है कि यहाँ पर मजदूर जो थे बेसिकली उनको फोकस नहीं दिया गया, यानी कि एक तरीके से जो मजदूर यानी कि जो वर्कर क्लास है वो आज की डेट में हमारे देश के अंदर अगर आप लोग बात करोगे बहुत ही लार्ज स्केल की है। मतलब लार्ज स्केल की क्या, अगर नंबरिंग में मैं आप लोगों के नंबरिंग में मैं आप लोगों से बात करूं तो आप लोगों को देखने को मिलेगी लगभग साढ़े पाँच, साढ़े पाँच सौ मिलियन के करीब, ठीक है। तो लगभग तिरपन करोड़ बोल सकते हैं सीधे सीधे, ठीक है। तो इसके बारे में हालांकि डेटा आगे आगे मैं प्रेजेंट करता हुआ चलूंगा। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि हमारे पास में जी ट्वेंटी की मीटिंग थी तो हम लोगों ने एक अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। कहीं ना कहीं हमारे देश के जो वर्कर हैं बाहर भी जाते हैं, तो लगभग तेरह मिलियन यानी कि वन पॉइंट थ्री करोड़ जो हमारे लोग हैं वो आज की डेट में अलग-अलग देशों में रहते हैं, जो वर्किंग कंडीशन उनकी अच्छी नहीं है। खासकर अगर गल्फ रीजन के बारे में बात करें, जैसे कि सऊदी अरेबिया हो गया, ईरान हो गया, इराक हो गया, या फिर यूएई हो गया, उनमें ज़्यादा अच्छी कंडीशन है नहीं है, पर लेकिन फिर भी कि पैसा मिलता है, बेरोजगारी से तो अच्छा ही है यार, घर चलाना है सबको। तो वो सारी बातें यहाँ पर इसके अंदर में बता रखी है कि हमारे पास में अपॉर्चुनिटी थी बहुत ही शानदार तरीके की, जी ट्वेंटी का प्लेटफॉर्म था, और जी ट्वेंटी के प्लेटफॉर्म के अंदर में एक मीटिंग होती है जी ट्वेंटी एल ट्वेंटी के नाम से। मतलब एल ट्वेंटी का मतलब क्या हो गया, इसको बोल दिया लेबर। जी का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ग्रुप, और एल का मतलब क्या हो गया, लेबर। तो लेबर ट्वेंटी हो गई, यानी कि लेबर के ऊपर फोकस देने की बहुत ही अच्छी हमारे पास में एक अपॉर्चुनिटी थी, हम लोगों ने वो गवा दी। राइटर यहां पर ये बोल रहे हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पर कुछ डेटा प्रस्तुत करूंगा, जैसे कि सबसे बड़ी बात तो इन्होंने सबसे पहले तो स्टार्टिंग में जो बातें की गई हैं वो सारी की सारी बातें मतलब बड़ी इंटरेस्टिंग लगी। हालांकि <laughs> जब मैंने स्टार्टिंग में उन्हें कहते हैं कि एक माहौल बनाने वाली बात होती है कि हमारे देश के अंदर में जी ट्वेंटी की मीटिंग जो है वो बड़ी ही शानदार देखने को मिली। जिस तरीके से जी ट्वेंटी को प्रेजेंट किया गया, किसी को लग नहीं रहा था कि जी ट्वेंटी की मीटिंग जो है वो इतनी शानदार हमारे देश के अंदर में होने वाली है। दुनिया को एक पटल पर हम लोग लेकर आए और फिर उसके साथ में हम लोगों ने सारे सबको एक साथ लाकर एक पर्टिकुलर एग्रीमेंट पर सबको साइन भी करवाया। उसको हम इंडिया की एक विक्ट्री के तरीके से, यानी कि जीत की तरीके से यहाँ पर देखा गया। सबसे बड़ी बात उसमें यह थी कि यूक्रेन और रशिया के मुद्दे को उसके ऊपर हावी नहीं होने दिया गया और इसी के साथ में जी ट्वेंटी के अंदर में अफ्रीकन यूनियन को हम लोगों ने इंक्लूड करके एक शानदार ख्याति प्राप्त की। कहीं ना कहीं बोल सकते हो कि हम लोग जो एक तरीके से ग्लोबल साउथ के बारे में बात करते हैं तो वो ग्लोबल साउथ को हम लोग साथ में लेकर आ गए। तो मतलब जो भी बेसिक है वो सारा पहले स्टार्टिंग में बता दिया, जिससे डायरेक्ट प्रीलिम्स के क्वेश्चन भी आप लोग बन सकते हैं। अभी फिलहाल जी ट्वेंटी की मीटिंग हमारे पास में थी। अब नेक्स्ट जो डी ट्वेंटी की मीटिंग होने वाली है वो होने वाली है ब्राजील के अंदर में। तो ब्राजील के जो प्रेसिडेंट थे जिनका नाम था लूला डा सिल्वा, उनको यहाँ पर अभी इसकी कमान हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा सौंप दी गई है। अब यहाँ तक की गई है पूरी बड़ाई, ठीक है, कि जी ट्वेंटी बहुत अच्छी रही, हमारे देश में शानदार तरीके से हम लोगों ने काम किया। अब यहाँ से आगे होती है टांग खिंचाई, मतलब अब आप लोगों को यहाँ पर कमियां गिनाई जाएगी और पूरा फोकस लेबर वाले उस पर रहेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का बन सकते हैं यहाँ पर। बेसिकली अगर बात करेंगे सोसाइटी के पॉइंट ऑफ से भी और जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ से भी मेनली अगर मैं आप लोगों से बोलूँ तो यहाँ पर पहले तो इन्होंने कुछ कुछ छोटी छोटी सी कमियां गिनाई गई है, पहले उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। ये जो मीटिंग हो रही थी, ये मीटिंग में अगर बात करें ऐसी नहीं कि अकेली मीटिंग थी, जी ट्वेंटी की दुनिया भर की मीटिंग थी, जैसे बिजनेस ट्वेंटी होगी, वुमेन ट्वेंटी होगी, मतलब दुनिया भर की मीटिंग थी। और सबसे बड़ी बात मैं आप लोगों को यहाँ पर यह बता दूं, जब भी कहीं भी जी ट्वेंटी की मीटिंग होती है शायद ही कोई देश ऐसा होता है जो ये सारी मीटिंग को कंडक्ट कराता है। तो हमारे देश ने अपॉर्चुनिटी नहीं छोड़ी, शानदार तरीके से सारी मीटिंग जो है वो हम लोगों ने कंडक्ट कराई। एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि हर एक पहलू को हम लोगों ने टच करने की कोशिश की है। पर लेकिन जो सबसे बड़ा पहलू था जिसमें हमारे देश के लगभग लगभग तिरपन करोड़ लोगों के बारे में हम लोग सोच सकते थे और इसी के साथ में हमारे देश के लगभग 1.3 करोड़ उन लोगों के बारे में सोच सकते थे जो हमारे देश से बाहर रहते हैं, वो हम लोगों ने एक अपॉर्चुनिटी जो है वो मिस कर दी इसके अंदर में, ये बोला गया है। रीजन क्या है, आज की डेट में भी एक तो सेक्टर ऐसा होता है, अगर आप लोग कल को गवर्नमेंट जॉब के अंदर चले जाते हो तो शानदार तरीके से आप लोगों की सैलरी होगी, प्रॉपर आप लोगों को छुट्टी मिलेगी, वहां पर ऑफ भी होगा आप लोगों को वहां पर। इसी के साथ में आप लोगों को वहां पर मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी, आप लोगों को वहां पर इंश्योरेंस मिलेगा, मतलब बहुत सारी ऐसी फैसिलिटीज होंगी जब आप लोग लाइफ को एंजॉय करते हुए नजर आओगे। पर ये सारी फैसिलिटीज आप लोगों को इनफॉर्मल सेक्टर में नहीं मिलती है। इनफॉर्मल सेक्टर जैसे बहुत ही छोटे से तौर पर अगर मैं आप लोगों को बताऊं, जैसे आज की डेट में हमारे देश के अंदर में जैसे जोमेटो हो गया, स्विगी हो गया, उनके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं कि उनको सपोर्ट प्रोवाइड कराएं। अभी कई सारी स्कीम भी आई है, पर लेकिन जो ठेले लगाने वाले हैं, जो रेहड़ी लगाने वाले हैं, जो कि डे बाय डे की मजदूरी कर कर खाना खाने वाले हैं, वो बहुत ही लार्ज स्केल पर हमारे देश के अंदर वर्कर हैं। तो बोला यह गया कि 530 मिलियन यानी कि 53 एक तरीके से 53 करोड़ हमारे देश के अंदर में वर्कर हैं।
ये इसके साथ में बोला गया है यहाँ पर लगभग 43 करोड़ ऐसे हैं जो कि कहां पर रहते हैं, इनफॉर्मल सेक्टर में रहते हैं, और वो हमेशा ऐसी कंडीशन फेस करते हैं कि ना तो उनको काम करने की ढंग की कंडीशन मिलती है, ना खाना मिलता है प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में। कई बार ऐसे ही काम चलता रहता है ले देकर। यहाँ पर एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का भी जिक्र किया गया जो कि डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है प्रीलिम्स के अंदर में। द वॉक फ्री फाउंडेशन ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी 2021 में, और उसने इंडिया के बारे में नहीं बताया अकेले, उसने जी ट्वेंटी कंट्री के बारे में बताया गया कि जी ट्वेंटी कंट्री के द्वारा जो प्रोडक्ट इंपोर्ट किए गए रिसेंटली अभी वो इक-, इकतालीस लाख करोड़ के थे, जो कि एक बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। और ये जो भी प्रोडक्ट बनाए गए थे, मान लीजिए कोई प्रोडक्ट, मान लीजिए किसी ने मोबाइल बनाया, किसी ने टीवी बनवाया, बनाया एक तरीके से, कोई बर्तन खरीद रहा है, कोई ज्वेलरी खरीद रहा है, कोई भी कुछ भी सामान खरीद रहा है, वो मैक्सिमम ऐसे थे जो कि वर्कर को एक्सप्लोइट कर कर बनाए गए थे, जिसको आप लोग मॉडर्न स्लेवरी बोलते हो। मॉडर्न स्लेवरी का मतलब समझते हो आप लोग क्या है? एक तो पुराने टाइम पर स्लेव हुआ करते थे, उनको बिल्कुल जानवरों की तरीके से रखा जाता है। स्लेवरी का मतलब अगर आप लोग ढंग से देखोगे तो पिक्चर दिखाऊंगा, और ये पिक्चर बहुत ही लार्ज स्केल पर वायरल हुई थी इंडिया के अंदर में। ये साउथ इंडिया की पिक्चर आप लोगों को देखने को मिली थी। ये जो बुजुर्ग है, यहाँ पर कुछ ऑफिशियल आए थे, उनके कदमों में गिर गया एक तरीके से। ये पुराने टाइम से ऐसी यातनाएं झेलता हुआ आ रहा था एक तरीके से ना, जैसे कि आज के डेट में क्या होता है, उधारी ले ली ठीक है उधारी चुका देंगे, बाबा परदादा ने उधारी ले ली उसके पोते आकर उधारी चुका रहे हैं। इस तरीके से बेसिकली ये एक ऐसी कंडीशन बन जाती है। आप लोगों ने मूवी देखी होगी <clears throat> मांझी द माउंटेन मैन, उसमें क्या था, उसका बाप जो था वहां पर वो बहुत दारूची था, एक तरीके से शराब पीता था, तो दुनिया भर का कर्जा उसने ले रखा था और फिर कहता है कि ये ले हमारा बेटा, तो हमारे बेटा को रखो और इससे काम कराओ, ये हमारा हिसाब चुकता करवाएगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह था, उसकी माँ बच्चे की समझ जाती है कि क्या करवाना चाह रहा है, वो कहती है भाग बिटवा भाग, मतलब जो भी बोलती है, तो वो फिर वहां से भाग जाता है, अपना शहर में जाता है, काम धंधा करता है, वरना वो वहां पर एक क्या होता, वो एक वहां पर एक स्लेव बन जाता और अपने बाप का कर्जा उतार रहा होता वहां पर, जो कि दारू पी पी कर अपनी जिंदगी बर्बाद पहले ही कर चुका होता है। तो वो पुराने टाइम की स्लेवरी थी, यहाँ पर हम लोग कर्जा उतारते रहते थे अपने बाबा पा-, बाबा परदादा सबका उस तरीके से पुराने टाइम पे देखने को मिलती थी। आज की डेट में क्या है, मॉडर्न स्लेवरी हम लोग बोलते हैं, जो कि कई बार ये कहते हैं कि पुराने वाली स्लेवरी से तो फिर भी पॉजिटिव है, पर लेकिन फिर भी आप लोग बोल सकते हैं कि सही नहीं है। एक पर्टिकुलर पर्सन है, उसको काम करना है आठ घंटे, उससे आप लोग काम करा रहे हैं सोलह घंटे। सोलह घंटे काम कराने के लिए जितना उसको उसका पेमेंट मिलना चाहिए वो उसको पेमेंट भी नहीं दे रहे हैं, तो ये बिल्कुल गलत बात है। आप लोग मॉडर्न स्लेवरी का एक अच्छा खासा उदाहरण सेट कर रहे हैं और ये चीज हमारे संविधान निर्माता बड़ी ही जड़ से समझते थे। इसीलिए आप लोगों को पता होगा हमारे संविधान के अंदर में जब आप लोग पार्ट थर्ड में जाओगे तो आर्टिकल बारह से लेके आर्टिकल पैंतीस तक जो फंडामेंटल राइट है उसमें दो आर्टिकल हैं, आर्टिकल ट्वेंटी थ्री और आर्टिकल ट्वेंटी फोर। ये आर्टिकल ट्वेंटी थ्री जो है वो मेनली इसी मुद्दे के बारे में बात करता है कि फोर्स लेबर, स्लेवरी, ये सारी चीजें, मॉडर्न स्लेवरी, इन सबसे हम लोग को ऊपर उठना है। बट जबकि आर्टिकल 24 ये मेनली बच्चों के ऊपर फोकस देता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल संविधान निर्माता भी समझ रहे थे कि कहीं ना कहीं यार इस चीज को हम लोग को टैकल करना है, क्योंकि जो यातनाएं हम लोगों ने अंग्रेजों के टाइम पर झेली है, हम नहीं चाहते कि हमारी आने वाली जनरेशन जो है वो सेम सिचुएशन फेल, फेस करे। तो इसलिए यहाँ पर ये चीज देखने को मिलती है। पर लेकिन आज की डेट में भी आप लोग कई बार सोचते हैं कि वाह यार ये फॉरेन में गया हुआ है, क्या शानदार जिंदगी एंजॉय कर रहा होगा या कर रही होगी। पर इन रियलिटी में कई सारे देश में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है जिसको बोलते हैं यहाँ पर काफला सिस्टम। काफला सिस्टम ये गल्फ कंट्रीज में आप लोगों को देखने को मिलते हैं। ये इतना एक्सप्लोइटेटिव है कि इसके ऊपर कई सारे आर्टिकल पीछे टाइम पर लिखे गए हैं अलग-अलग न्यूज़पेपर के द्वारा। इवन हमारी सरकार भी, सरकार के बारे में भी बात करें तो उन्होंने भी यहाँ पर अरब कंट्रीज को बोला कि यार थोड़ा सा इसको सुधारो, क्योंकि यहाँ पर करते क्या है, मान लीजिए आज के डेट में आप लोगों को कोई बोल रहा है कि आ तुझे अरब कंट्री में जॉब दिलाऊंगा, ठीक है, वो आप लोगों को यहाँ से लेकर चला गया। ये कॉन्ट्रैक्टर रहते हैं बेसिकली एक तरीके से अगर आप लोग बोले तो यहाँ पर ये क्या होते हैं कि आप लोगों को जॉब के नाम पर यहाँ से लेकर जाते हैं और यहाँ से लेकर चले गए कि ठीक है आओ तुमको जॉब दिलाएंगे। और जैसे ही आप लोग वहां पर उस देश के अंदर में जाकर लैंड करते हो तो सबसे पहला काम क्या किया जाता है, वो सबसे ज्यादा खतरनाक लगता है सोचने में भी जब इसके बारे में सोचा जाता है, वो सबसे पहले आप लोगों से आप लोगों का पासपोर्ट वगैरह छीन लेते हैं। आप लोगों का पासपोर्ट छीन लिया, आप लोगों का कार्ड, आईडी कार्ड वगैरह छीन लिया। इसी के साथ में सबसे बड़ी बात है, आप लोगों को एक जगह फिक्स कर देंगे कि इस घर के अंदर में आप लोगों को जॉब करनी है। अब उस घर से आप लोग जॉब तक चेंज नहीं कर सकते हो जिस घर में आप लोगों को ले जाकर छोड़ा गया है। यानी कि आप लोग ना तो जॉब छोड़ सकते हो ना चेंज कर सकते हो जब तक कि जिसके अंदर आप लोग काम कर रहे हो वो इंसान आप लोगों को अप्रूव करे। ये बहुत ज्यादा खतरनाक सिचुएशन यहां पर देखने को मिलती है इसके अंदर में। मतलब कह सकते हो कि एक वर्कर को स्लेव बनाने की कोशिश की जाती है इस पर्टिकुलर सिस्टम के तहत। और ये काफला सिस्टम है जो कि आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन प्रीलिम्स के अंदर में पूछा जा सकता है, क्योंकि रिसेंटली बहुत सारे आर्टिकल इसके ऊपर लिखे गए। मूवमेंट पर रिस्ट्रिक्शन रहती है, वर्कर जो है कहीं छोड़कर नहीं जा सकता, ठीक है, कि एक तरीके से या ना छोड़कर जा सकता ना एंटर कर सकता कंट्री विदाउट द कंसेंट। उसका जो स्पॉन्सर रहता है जो कि उसको लेकर आता है, नहीं कहता कि इसने स्पॉन्सर किया इसको, ना एम्प्लॉय चेंज कर सकता है अपना, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट चेंज नहीं कर सकता है, जॉब नहीं छोड़ सकता है, बहुत ही एक्सप्लोइटेटिव कंडीशन में उसको रहना पड़ता है। और पासपोर्ट इसके जो आईडी वगैरह है वो होल्ड कर लिए जाते हैं, क्योंकि अगर उसके पास में होगा तो पता चला कहीं से निकल दुकल कर भागे यहाँ से निकल कर। तो सारी की सारी कंडीशन जो है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से कंट्रोल करने में यहाँ पर कोशिश की जाती है कि उस इंसान को एक तरीके से जानवरों की तरीके से रखा जाए, एक खूंटे पर बांधकर जैसे जैसे उससे काम लिया जाए वैसे वैसे चीजें चले। ये सारी चीजें आप लोगों को बहुत सारी अरब कंट्री में देखने को मिलता है, पूरा का पूरा सिस्टम जो मैंने अभी आप लोगों को बताया। तो इसलिए कहते हैं कि ये सिस्टम इतना खतरनाक है, कई सारे जो ह्यूमन राइट के जो एक्टिविस्ट हैं वो यहाँ पर इसके बारे में बोलते हैं कि इंसान की कंडीशन एक तरीके से ऐसी रखी जाती है जैसे कि जानवर बना दिया। और इसी सिस्टम को मॉडर्न डे की स्लेवरी का एक बेस्ट एग्जाम्पल आप लोग बोल सकते हो अगर कहीं लिखने के लिए आ जाए। इसको याद रखना, कई सारी कंट्री मैंने यहां पर बताई है, मैक्सिमम अगर आप लोग बात करोगे ये काफिला सिस्टम फॉलो करती है और इसमें अरब कंट्री आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। पर लोग फिर भी जाते हैं जॉब करने के लिए, क्यों? क्योंकि बेरोजगारी से अच्छा है कि वो हाँ इसको करने की कोशिश, चलो ऐसा ही कुछ कर लेते हैं, ठीक है।
इसको काफिला सिस्टम की जगह अगर स्पॉन्सर्ड सिस्टम भी लिखा हुआ जाए ना, क्योंकि कोई ना कोई स्पॉन्सर कर रहा है इनको वहां ले जाने के लिए। और ये गल्फ कोऑपरेशन जो काउंसिल है उसके अंदर में इंट्रोड्यूस किया गया था 1950s में। यहाँ पर जब से यहाँ पर ये सिस्टम फॉलो किया जा रहा है, एक तरीके से यहाँ पर जो माइग्रेंट वर्कर है और जो एम्प्लॉयर है उसके बीच का एक तरीका एग्रीमेंट आप लोग बोल सकते हो, जिसके तहत यहाँ पर अलग अलग एंट्री होती है, अलग अलग जैसे ही कंडीशन है, जैसे कि कोई वर्क कर रहा है, कोई टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम कर रहा है, कोई लेबर कहीं भट्टे पे काम कर रहा है, कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है, तो जहां पर वो फिक्स कर दिया वो वहीं पर ही फिक्स रहने वाला है जब तक कि उसको फिक्स करने वाला खुद आकर ना बोले कि हाँ ठीक है चलो अब ठीक है अब रहने दो, ये वाली कंडीशन है। तो ये बिल्कुल जबरदस्ती वाली बात हो गई। इंसान आज की डेट में अगर मन नहीं कर रहा है, एक जॉब छोड़कर दूसरी जॉब पर स्विच कर जाता है जरा सी देर में, पर लेकिन यहाँ पर ये ऑप्शन नहीं है। तो इस तरीके के जो सिस्टम है आज की डेट में उनके ऊपर आवाज उठाई जा सकती थी जी ट्वेंटी के अंदर में, पर सरकार ने ये अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। और मिस करने के साथ में यहाँ पर एक गलती भी कर दी, उसके बारे में भी यहाँ पर बात की जा रही है। वो गलती क्या है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ, जो अकॉर्डिंग टू द राइटर ये गलती देखने को मिल रही है। राइटर ने क्या बोला कि ये जो जी ट्वेंटी की मीटिंग थी इसमें जब लेबर ट्वेंटी हो रही थी तो हम बहुत ज्यादा अनफॉर्चुनेट हैं, एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, क्योंकि ये जो मीटिंग हुआ करती थी हर साल किसी भी देश में अगर हो रही है तो आई टी यू सी ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, बात करूंगा इसके बारे में भी, ये यहां पर इसको बेसिकली हेड किया करती थी, पर अभी ऐसा नहीं किया गया। अभी क्या किया गया, B M S, B M S को इसके द्वारा बेसिकली हेड कराया गया, जिसकी वजह से यहां पर देखने को मिलती है। और बी एम एस क्या है, यह भारतीय जनता पार्टी का एक पर्टिकुलर ग्रुप जिसको भारतीय मजदूर संघ बोलते हो। तो इसकी वजह से यहां पर पूरा मुद्दा खराब हो गया एक तरीके से, यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को हेड नहीं करने दिया, एक लोकल ऑर्गेनाइजेशन को हेड करने दिया, और वो भी वो लोकल ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी से एफिलिएटेड थी। तो इसकी वजह से यहां पर ये जो पर्टिकुलर मीटिंग है ये ग्लोबल ट्रेड यूनियन जो है इसने यहां पर इसको बाइकआउट किया। और अगर जो ग्लोबल ट्रेड यूनियन ही इस पर्टिकुलर मीटिंग को बाइकआउट कर रही है तो फिर इससे अंदाजा लगाइए कि यहां पर इसकी वजह से क्या मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलता है। ये माना जाता है कि जो ग्लोबल ट्रेड यूनियन है ना, जिसका नाम यहां पर आई टी यू सी बोला गया है, ये इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन लगभग 200 मिलियन, मतलब कहने का मतलब ये कि दुनिया भर में अगर आप लोग मोटे-मोटे तौर पर अगर यहां पर बात करोगे तो ये इतना बड़ा आंकड़ा आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इस पर, इस पर्टिकुलर अगर सिचुएशन को समझोगे तो 20 करोड़ के करीब ये रिप्रेजेंट करती है एक तरीके से वर्कर्स को, ठीक है। तो दुनिया की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन के नाम पर ये जानी जाती है। 2006 में इसको स्टैब्लिश किया गया था और ये बेसिकली कहां पर है, ब्रसेल्स यानी कि बेल्जियम के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। और ये बात करती है कि वर्कर के राइट्स को कैसे लेकर चलना है, ठीक है। ये नेशनल अगर बात करें ट्रेड यूनियन का, एक सेंट्रल ग्लोबल ट्रेड यूनियन बोल सकते हो कि सारी नेशनल ट्रेड यूनियन आके यहां पर बात कर रही है। और सबसे बड़ा बात क्या रहती है यहां पर कि ये कोशिश करते हैं कि अगर बात करें ग्रीन इकोनॉमी के बारे में बात की जाए, डिसेंट वर्क कंडीशन यानी कि जहां कोई काम कर रहा है अच्छे से वहां पर उसको काम मिले, जेंडर इक्वलिटी रहे, फोर्स लेबर न हो, कोई भी रिप्रेसिव चीजें न हो, एक तरीके से इंसान जो है उसको इंसान की तरीके से ट्रीट किया जाए, ये वो वाली ऑर्गेनाइजेशन थी। तो जब एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो कि इसी पर्टिकुलर पर्पज के लिए बनी हुई है उसी ने इस मीटिंग को यहाँ पर बाइकआउट कर दिया, तो फिर यहाँ पर ये मीटिंग जो है वो सक्सेसफुल होनी ही नहीं थी। इसीलिए यहाँ पर इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर में कोई भी कंसेंसस नहीं बन पाया, यानी कि कोई भी सहमति यहाँ पर नहीं बन पाई, जिसकी वजह से आप लोगों को यहाँ पर कंडीशन देखने को मिली, ठीक है। तो कहने का सिचुएशन यहाँ पर यह होगा कि एक अपॉर्चुनिटी हम लोगों ने यहाँ से मिस कर दी बहुत ही शानदार तरीके की, जो कि यहाँ पर बहुत सारी एक ह्यूज पॉपुलेशन के ऊपर में इंपैक्ट डाल सकती थी, और नॉट ओनली इन इंडिया, क्योंकि ये क्या था, ये एक ऐसा सिस्टम था, जी ट्वेंटी का एक ऐसा मंच था जो कि दुनिया भर में हम लोग जो डिसाइड करते हैं वो दुनिया भर में इंप्लीमेंट होता हुआ नजर आता। इसलिए यहाँ पर स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों के सामने काफिला सिस्टम का जिक्र किया, क्योंकि ये ओनली अपनी कंट्री की बात नहीं की जा रही है, गल्फ कंट्री के बारे में हम लोग अपने एक सौ एक सौ जो बेसिकली 1.3 करोड़ जो मतलब एक तरीके से जो हमारे लोग हैं उनके बारे में हम लोग बात कर सकते थे, और हमारे देश के अंदर में जो लगभग तिरपन या चौवन करोड़ जो वर्कर हैं उनके बारे में हम लोग बात कर सकते थे। तो ये सारी अपॉर्चुनिटी हम लोगों ने मिस कर दी। और यहां तक बोला गया इसकी एब्सेंस में, ऐसा नहीं कि डी चीजें डिस्कस नहीं की गई है, portable social security scheme discuss की गई, data collection for the in schemes के लिए कैसे लेकर चलना है, और स्किल के जो, जो गैप है, यानी कि अगर कोई हमारे देश के अंदर में कोई पर्टिकुलर पर्सन आता है हमारे देश के अंदर में कंपनी बेसिकली स्टैब्लिश करने के लिए, तो सबसे बड़ी बात होती है कि स्किल उसके पास में होनी चाहिए। तो ऐसा नहीं कि डिस्कस किया नहीं गया है, ये चीजें डिस्कस की गई हैं, पर इन रियलिटी में डिस्कस करने का कोई मतलब रह नहीं जाता है जब तक कि उसके ऊपर कोई कंसेशन न बने, एक तरीके से सहमति न बने, तब तक <coughs> उसका कोई मतलब बनता नहीं है। तो पोर्टेबल इंश्योरेंस एक काफी अच्छी बात थी, पर लेकिन ऐसा नहीं कि बस यही काम करने लायक है। पोर्टेबल इंश्योरेंस अगर आप लोगों को समझना है तो इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि आज की डेट में आप एक जगह जॉब कर रहे हैं, वहां पर आप लोगों का इंश्योरेंस हो गया, अब दूसरी जगह अगर आप लोग जा रहे हैं छोड़कर वहां से, तो वो इंश्योरेंस आप लोगों को कंटिन्यू रहे, ऐसी चीजें देखने को मिलती है। अनइंटरप्टेड कवरेज देखने को मिलता है, चॉइस बेसिकली यहाँ पर रहती है, सिक्योरिटी रहती है, तो वो यहाँ पर डिस्कस किया गया। पर डिस्कस करने का क्या फायदा जब उसको इंप्लीमेंट ही नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर वर्कर के लिए और भी कई सारी बातें थी। यहाँ पर अगर बात करें decent work condition, equal pay for equal work, gender equality, eliminate करना force labour, child labour, modern slavery, ये सारी की सारी ऐसी थी कि ये आल्सो यहाँ पर डिस्कस किए जाने थे। क्योंकि आज के डेट में अगर आप लोग देखोगे यहाँ पर, जैसा मैंने आप लोगों से बात की, जी ट्वेंटी के अंदर में अगर हम लोग बात करें कि किस तरीके से जॉब के अंदर में इन्वेस्टमेंट किया जाए, कैसे मिनिमम लेबर वेज के बारे में बात करें, किस तरीके से ऑफिशियल असिस्टेंस यहां पर देखने को मिले सोशल प्रोटेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब एक पर्टिकुलर सेक्शन के लिए बहुत ही बड़ा एक मंच हमारे हाथ में था जो कि हम लोगों ने गवा दिया। 20 साल के बाद में अब हम लोग को ये अपॉर्चुनिटी मिलेगी अगले 20 साल में, तो पता नहीं इसके अंदर में कौन कौन क्या क्या कर देगा। तो जो हमारे पास में अपॉर्चुनिटी थी उसको एक पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटी के तरीके से हम लोगों ने एक पॉलिटिकल साइड में उसको कन्वर्ट करके, और जो बेसिक अपॉर्चुनिटी थी वो हम लोगों ने गवा दी यहां पर, जो कि बिल्कुल गलत है। और ये तो हम लोगों ने तब किया जब हम लोग इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का जो कन्वेंशन है सी ट्वेंटी नाइन, उसका भी हम लोग पार्ट हैं, उसको हम लोग रेटिफाई कर चुके हैं। तो हमारी ये रेस्पॉन्सिबिलिटी थी कि हम लोग सबको साथ में लेकर चलें, ना कि एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को इसका हेड बनाएं। इसी के साथ में जी ट्वेंटी कंट्री के बारे में बात करें तो 11 मिलियंस के करीब आप लोगों को यहाँ पर मॉडर्न स्लेवरी के अंदर में काम होता हुआ नजर आएगा। मतलब एक तरीके से आज के डेट में बात करें, नहीं मॉडर्न 11 नहीं 27 के करीब, 11 तो इसमें इंडियन के अंदर में मॉडर्न स्लेवरी देखने को मिलेगी, यानी कि जो इंसान जो काम नहीं करना चाहता है उसको जबरदस्ती वो काम कराया जा रहा है। और ये वोक फ्री फाउंडेशन के द्वारा डेटा प्रस्तुत किया गया था काफी खतरनाक लेवल पर। ओनली दो देश ऐसे हैं जिनके बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो आप लोग सुनकर भी हैरान हो जाएंगे। अगर बात की, एक तो हो गया ओमन और दूसरा हो गया यहाँ पर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, यानी कि यहाँ पर ये जो देश है ये इनके अंदर में भी अगर आप लोग बात करोगे लगभग मोटे मोटे तौर पर 8 लाख के करीब और लगभग 3.5 दोनों के बेसिकली एक जगह 8 लाख के करीब और एक जगह 35 लाख के करीब इंडियन वर्कर काम कर रहे हैं। यूएई में लगभग 35 लाख के करीब, ओमन में लगभग 8 लाख के करीब, और वहां पर यह काफिला सिस्टम काफी लार्ज स्केल पर फॉलो किया जाता है। तो उनके लिए भी हम लोगों ने अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। और तो और हम लोगों ने और क्या मिस कर दिया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, जो कि अभी बात करता है पॉवर्टी को खत्म करने के बारे में, यहां पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 1 ये हम लोगों ने इग्नोर कर दिया। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2 भुखमरी हम लोगों ने इग्नोर कर दी। डिसेंट वर्क इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए हम लोगों ने यहां पर काम खत्म कर दिया। बहुत सारे ऐसे गोल थे जिनके ऊपर काम कर सकते थे, कहीं ना कहीं इंडस्ट्री किस तरीके से आगे बढ़े, लेबर कोच के बारे में बातें की जाएं, तो ये 20 साल के लिए हम लोगों ने अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, ये बातें यहां पर बोली गई हैं, ठीक है। तो बड़ा ही एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल था, तो आप लोग काफिला सिस्टम के बारे में बात जानने को मिल गई, जी ट्वेंटी के बारे में आप लोगों को जानने को मिल गई, इसी के साथ में पोर्टेबल इंश्योरेंस के बारे में आप लोगों को जानने को मिल गया, इसी के साथ में यहाँ पर एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन जो कि आई टी यू, इसके बारे में आप लोगों को जानने को मिल गया। तो आप लोग बताइए इस तरीके से अगर चीजें आप लोग करके चलेंगे, अब खुद सोचिए इसके अंदर में कितने सारे कॉन्सेप्ट आप लोग यहाँ पर कवर हो गए और बेसिक इंफॉर्मेशन भी हो गई और रियलिटी भी आप लोगों को पता चलेगी ग्राउंड लेवल पर क्या देखने को मिल रही है। तो इस तरीके से आप लोगों का माइंड जो है वो डेवलप किया जाता है एक पर्टिकुलर एडिटोरियल के द्वारा, ठीक है। इसीलिए फैक्चुअल इंफॉर्मेशन भी यहाँ पर कवर हो रही है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और ये भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर कोई भी आप लोगों को इस तरीके से एडिटोरियल के बारे में बातें करें तो हमेशा कोशिश करो कि न्यूज़पेपर में बस एडिटोरियल एटलीस्ट पढ़ लो, भले ही दूसरा पोर्शन कवर करो या ना करो एक बार को, ठीक है। तो ये है पूरा कंप्लीट एडिटोरियल और ये एक एडिटोरियल है, ठीक है। तो इस तरीके से सोचो कितना एक तरीके से कंटेंट इनरिच रहता है, खासकर हर पॉइंट ऑफ व्यू से। फीडबैक जरूर देना जैसा लगा आर्टिकल, लाइक या डिसलाइक कर बता सकते हैं। दोस्तों ये काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, आप लोगों को पसंद आएगी, क्योंकि यहाँ पर मैं Geography के दो कॉन्सेप्ट के बारे में बातें करूंगा जिसके बारे में आप लोगों से डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। यहाँ पर कई सारी डिफरेंट लोकेशन के बारे में आप लोगों से बात करूंगा जिसको आप लोग अच्छे से कनेक्ट भी कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर बात की जा रही है अभी रिसेंटली आने वाले टाइम में अक्टूबर के महीने में रिंग ऑफ फायर देखने को मिलेगा सोलर इक्लिप्स के अंदर में, चंद्र ग्रहण आप लोग बोलते हैं ना, उसी के बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पर रिंग ऑफ फायर देखने को मिलेगा, तो इसी के बारे में क्या-क्या इंफॉर्मेशन है मैं बताता हूँ। और रिंग ऑफ फायर ये एक ऐसी टर्म है जिसके ऊपर UPSC क्वेश्चन पूछ चुकी है। उस टाइम पर रिंग ऑफ फायर नहीं बोला था इसको, इसमें उसने कोई और नाम यूज किया था, उसका नाम आप लोगों को बताना है। जब तक ये न्यूज में डिस्कस करता हूं, देखता हूं आप में से कौन-कौन बता पाएगा कि रिंग ऑफ फायर का दूसरा नाम क्या है।
ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। और जब मैंने आप लोगों का UPSC का मेंस का पेपर एनालिसिस किया था उस टाइम पर ये चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से बताई भी थी कि मैंने देखा देखो ऐसे काम करती है UPSC. अभी भी आप लोगों ने देखा, आप लोगों से पुरवैया वर्ड यूज कर दिया उसने एग्जाम में, पुरवैया। हिंदी में भी तो लिख सकता था कि ईस्ट की ओर से बहने वाली हवा, ईस्टर्ली बेसिकली, ठीक है। तो पुरवैया वर्ड यूज कर लिया यहाँ पर, ठीक है। तो ये लोकल वर्ड भी कई बार यूज कर लिए जाते हैं, जैसे नॉर्मली साइक्लोन बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में उसको हम लोग विली विली के नाम से जानने लगते हैं। तो ये ऐसे ऐसे टर्म्स हैं, जब पता है UPSC को कि फेमस है पर लेकिन लोकल है, तो इसलिए वो आप लोगों से एक्सपेक्ट करती है कि आप लोगों को भी इसके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी बात है, पर लेकिन कई बार एक एक दो दो नंबर जो है वो डुबा जाती है। अभी एनुअल सोलर जो इक्लिप्स है वो यहाँ पर होगा अभी फोर्टीन ऑफ अक्टूबर को आने वाले टाइम में, तो अभी टाइम है तो ये देखने को मिलेगा। तो ये क्या होगा, ये एनुअल जो यहाँ पर एनुलर ये सोलर इक्लिप्स जो है ये इसको हम लोग रिंग ऑफ फायर के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। नॉर्मली जो रिंग ऑफ फायर शब्द यूज किया जाता है वो किया जाता है एक ऐसी बेल्ट के लिए जो कि इक्वेटर के आसपास में देखने को मिलती है। कहां पर? ये बेसिकली पैसिफिक ओशन के अंदर में। तो यहां पर आप लोगों को नॉर्थ पैसिफिक देखने को मिलेगा और यहां पर आप लोगों को साउथ पैसिफिक देखने को मिलेगा। यानी कि जो यहां पर ये पर्टिकुलर जो रीजन है जो कि नॉर्थ पैसिफिक और साउथ पैसिफिक, जिसको आप लोग यहाँ पर प्रशांत महासागर के नाम से भी जानते हैं, ये माना जाता है कि इसकी जो बेल्ट है बेसिकली यहाँ पर ये, ये इतने ज्यादा यहाँ पर वोल्केनो यानी कि ज्वालामुखी फटते हैं, दुनिया के सबसे ज्यादा एक्टिव जो वोल्केनो है वो आप लोगों के यहीं पर ही देखने को मिलेंगे। तो इसके बारे में बार बार स्टडी की जाती है। जापान में आखिर इतने अर्थक्वेक क्यों आते हैं, अगर कोई आप लोगों से पूछे, इसलिए आते हैं क्योंकि वो रिंग ऑफ फायर में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये इसलिए यहाँ पर काफी लार्ज स्केल पर अर्थक्वेक इन पर्टिकुलर रीजन में आप लोगों को यहाँ पर नजर आते हैं। इसका एक ऑफ नाम है, वो नाम आप लोगों को बताना है। सी से है कुछ नाम, सरकम वरकम करके कुछ बोलते हैं <laughs> अब तो याद आ गया होगा, बताइए किस किसको आ गया। तो यहाँ पर अभी बात करें तो जो अभी यहाँ पर जो ये देखने को मिलेगा ये सोलर एक्लिप्स, यहाँ पर ये कहाँ पर होगा, ये मून से फारदेस्ट जो पॉइंट है बेसिकली अर्थ का, वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। मून जो होगा स्मॉलर देन द सन आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा, और यहाँ पर आप लोगों को स्ट्रक्चर जो है यहाँ पर वो आप लोगों को एक ब्राइट लाइट की तरीके से निकलती हुई नजर आएगी। और ये अक्रॉस द नॉर्थ सेंट्रल और आप लोगों को साउथ अमेरिका में देखने को मिलेगा ये पर्टिकुलर जो एक, एक तरीके से ये जो आप लोग चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पर इन्होंने एक शब्द यूज किया यहाँ पर कि ये क्या होगा, ये मून से फारदेस्ट जो पॉइंट होगा वहां पर ये बोला गया है वहां पर देखने को मिलेगा। इसके लिए Geography में बड़ा ही प्यारा कॉन्सेप्ट है जो कि आप लोग थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। जब हमारी पृथ्वी आप लोगों को देखने को मिलता है, ये है अपनी प्यारी पृथ्वी, और मून जो होता है वो इसके चारों ओर चक्कर लगाता है, ठीक है। तो इलेप्टिकल मोशन में आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये जो पर्टिकुलर लोकेशन है इसको बोलते हैं पेरेगी। तो पेरेगी जो होती है वो एक तरीके से देखने को मिलेगी ये, और ये आप लोगों को देखने को मिलेगी एपोगी। तो ये शब्द यूज किए जाते हैं यहाँ पर। तो ये क्या होती है, ये स्मॉलेस्ट डिस्टेंस मानी जाती है जब चांद के सबसे पास में आता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं बेसिकली पैरोगी, पेरिजी भी बोलते हैं कई सारे लोग इसको, ठीक है। इसको अपोजी या पेरेगी या अपोजी या पै-, इसको किसी भी तरीके से प्रोनाउंस कर लेते हैं, ठीक है। तो पेरेजी और अपोजी या पेरेगी या फिर अपोगी, दोनों शब्द यहाँ पर आप लोगों को लिखने में मिल जाए तो कंफ्यूज मत होना।
तो यहाँ पर अपोगी को इस तरीके से याद रखते हैं कि अपोज कर रहा है कि दूर चला जा भाई तू, मेरे पास मत आ। तो जब दूर वाला पॉइंट होगा तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर इसके अपोजिट क्या हो गया, वो हो गया पेरिजी, ठीक है। तो ये एक तरीके से याद रखने का तरीका है, अपोजी यानी कि अपोज कर रहा है, दूर जा। तो ये दोनों की जो फारदेस्ट पॉइंट होगा और ये जो सोलर इक्लिप्स देखने को मिलेगा तो उस टाइम पर अपोजी या फिर अपोगी पर आप लोगों को यहाँ पर चाँद देखने को मिलेगा। तो ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है इसके बारे में, तो ये बात जो है आप लोग कंफ्यूज मत होना, ये जो शब्द यहाँ पर यूज किए जाते हैं। अब बात करें अगर सोलर इक्लिप्स के बारे में, तो टोटल सोलर इक्लिप्स जो होते हैं यहाँ पर, जिसमें मून फुल्ली कवर करता है सन, एक तो वो होता है, और पार्शियली कवर करता है एक वो होता है। तो यहाँ पर ये दो तरीके के आप लोगों को सोलर इक्लिप्स यानी कि चंद्र ग्रहण देखने को मिलेंगे। हालाँकि चंद्र ग्रहण में कई सारी बातें बोली जाती हैं कि मतलब एक तरीके से ना प्रेग्नेंट वुमेन को नहीं आना चाहिए, बच्चा गहनवा पैदा होता है, बहुत सारी ऐसी बातें बोली जाती हैं जो आप लोगों ने कई बार इनके बारे में सुना होगा, या फिर नहाना धोना कुछ कुछ मतलब मतलब बहुत सारी चीज़ें सुनी है मैंने बचपन में। तो ये सारी चीज़ें वो एक अलग चीज़ है, पर लेकिन यहाँ पर जो मैं बातें आप लोगों को बता रहा हूँ ये सारी साइंटिफिक चीज़ें हैं, इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। और ज्योग्राफी के प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट हैं, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों के पूछे जाते हैं, ठीक है। बेसिक है पर इंपॉर्टेंट है। किस किस को पता था वैसे इनके बारे में? अच्छा, यहाँ पर एक बात <laughs> इसको रिंग ऑफ फायर को बेसिकली बोलते हैं सरकम पैसिफिक बेल्ट। तो UPSC ने जब क्वेश्चन पूछा मेंस के अंदर में, तो उन्होंने रिंग ऑफ फायर नहीं लिखा वहां पर, उन्होंने डायरेक्ट क्या लिखा, सरकम पैसिफिक बेल्ट। तो वो आप लोगों की भावनाओं के साथ में खेलते हैं कभी-कभी, ठीक है, तो इसलिए थोड़ी सी चीजें तैयार रखा करो, ओके। दोस्तों काफी बेहतरीन आर्टिकल आप लोग बोल सकते हैं इसको, आप लोग एक स्कीम भी बोलिएगा। बेसिकली इसके अंदर एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट की भी चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी और आने वाले टाइम पे एम्प्लॉयमेंट जनरेट भी हमारे देश के अंदर में होता हुआ नजर आएगा इसके थ्रू। काफी इंटरेस्टिंग है, सुनने में भी आप लोगों को मजा आएगा। ये particular article press information bureau के द्वारा कवर किया गया। हमारे देश में आज की डेट में कई सारे इनोवेटिव प्रोजेक्ट लॉन्च किए जा रहे हैं। ऐसा ही एक प्रोजेक्ट आप लोगों को देखने को मिल रहा है जो कि यहां पर काम कर रहा है कि national policy on the research and development innovation in pharma medtech sector. Medtech क्या होता है, इसमें मेडिसिनल और टेक्नोलॉजी को इंक्लूड कर कर हम लोग फोकस करने जा रहे हैं और research and innovation in pharma medtech sector आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब तक आप लोगों को हमारे देश में सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है, हम लोग मैक्सिमम चीजें जो हैं वो बाहर से खरीद कर लेकर आते हैं, यानी कि चाइना से हम लोग इतनी सारी चीजें खरीदते हैं आज की डेट में। आप लोगों को देखने को मिलेगा जो हमारे देश के अंदर में मैक्सिमम मेडिसिन बनाई जाती है उसका जो रॉ मटेरियल आता है वो चाइना से आता है, जो कि सबसे ज्यादा गंदी बात है हमारे लिए, क्योंकि कल को चलकर अगर चाइना हमारे को ये सप्लाई करना बंद कर दे तो हमारे देश की जो जेनरिक दवाई बनाने वाली इंडस्ट्री है वो ठप पड़ जाएगी, जो कि दुनिया में one of the biggest industry है। इसी चीज को ध्यान में रखते हुए हमारे देश के जो मिनिस्टर हैं केमिकल एंड फर्टिलाइजर मिनिस्टर जो है, खासकर हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के भी, उनके द्वारा बेसिकली मिलकर लॉन्च किया गया है किस फील्ड का प्रोजेक्ट? ये है scheme for the promotion of research innovation in the pharma medtech sector. इसका बेसिकली PRIP आप लोग नाम देख सकते हैं यहाँ पर। अगर पूछे किस फील्ड से रिलेटेड है तो मेडिसिन के फील्ड में इनोवेशन लाने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। फायदा क्या होगा, इसके ऑब्जेक्टिव क्या है? सबसे पहले तो जो फार्मास्यूटिकल सेक्टर होता है, यानी कि दवाइयां बनाने वाला जो एरिया है, वो काफी कॉस्ट इफेक्टिव आप लोग एक तरीके से कॉस्ट बेस्ड देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि रॉ मटेरियल हम लोग बाहर से लेकर आते हैं। अभी हम लोग इसको कॉस्ट बेस से हटाकर हम लोग इसको इनोवेशन बेस्ड बना रहे हैं। हम लोग खुद से चीजों को इनोवेट करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे फायदा क्या होगा? अगर हम लोग खुद से इनोवेशन करेंगे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे, तो दुनिया भर में एक कॉम्पिटिटिव माहौल बना पाएंगे हम लोग, जो कि एक तरीके से यानी कि अभी खरीद रहे हैं फिर बेचते हुए भी नजर आएंगे। और इसकी वजह से जब हम लोग अपने ही देश के अंदर में सारे काम करेंगे तो इंप्लॉयमेंट जनरेट होता हुआ भी आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा, जो कि लोगों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। इंटरेस्टिंग क्या है, ये प्रोजेक्ट 5 साल का आप लोगों को देखने को मिलेगा, 2023-24 से 27-28 तक ये प्रोजेक्ट आप लोगों के लिए काम करने वाला है। कंपोनेंट दो हैं इस प्रोजेक्ट के, जो कि इंटरेस्टिंग वे में दो चीजें डिफाइन करते हैं। आखिर कौन-कौन से कंपोनेंट है? पहला तो रिसर्च हमारे देश के अंदर में बेसिकली काम करेगा स्ट्रेंथन करने के लिए रिसर्च इंफ्रास्ट्रक्चर। उसके लिए क्या कर रहे हैं हम लोग आज की डेट में 7 centre of excellence, national <coughs> institute of pharmaceutical education and research, ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे लगभग 700 करोड़ की लागत से। यानी कि हम लोग बाकायदा एक ढांचागत विकास करने वाले हैं इस फील्ड में, क्योंकि आज की डेट में जो हेल्थ है वो एक ऐसा इशू बन चुका है कि आने वाले टाइम में अगर इसमें काम नहीं किया तो वो देश जो है वो सबसे बर्बाद नजर आएगा जो इसको इग्नोर करेगा। दूसरा है promotion research in pharmaceutical sector, यानी कि ढांचा भी बनाना है और रिसर्च भी करनी है। क्या क्या है, जैसे न्यू केमिकल क्या है, complex generic medicine, medical device, stem cell therapy. आप लोगों को पता है ना स्टेम सेल इस्तेमाल की जाती है। आप लोगों को याद है कि एपीजे अब्दुल कलाम सर जी के नाम से भी स्टेम सेल के बारे में मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था। देखता हूं कौन-कौन बता पाता है, आप लोग एक बार सर्च करिएगा। ऑर्फन ड्रग की बात की जा रही है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस जो कि खतरनाक लेवल पर इंपैक्ट डालता है, इन सब के लिए हम लोग काम कर रहे हैं। और इसके चलते सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि हम लोग ज्यादा ऊपर ऊपर पर काम नहीं कर रहे हैं, नीचे ग्राउंड लेवल पर जो micro small and medium enterprise या फिर स्मॉल बिजनेस स्टार्टअप नए नए, उनके साथ में गवर्नमेंट कोलेबरेट कर रही है और इन हाउस और एकेडमिक रिसर्च भी देखने को मिल रही है। इन हाउस का क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए आज की डेट में एक तो ये है, मुझे अगर पीपीटी बनवानी है तो किसी को बोल दूं, कोई, कोई कंपनी काम कर रही है कि यार मुझे मॉर्निंग में उठ के the Hindu की पीपीटी बना के दे दिया करो, इसके लिए आप लोगों को ये चीजें पेमेंट कर दी जाएगी। एक है कि हम लोग अपने आप ही मिलकर एक अपने ही साथ में कुछ अपने जो एसएलवी फैमिली मेंबर को जोड़कर उनसे बोले कि चलो यार मिलकर पीपीटी बनाते हैं और फिर लेक्चर क्रिएट करेंगे, तो ये इन हाउस हो गया। आप किसी बाहर वाले के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, अपने ही घर में सारा काम हम लोगों ने कर लिया, तो ये होता है इन हाउस काम करना, ठीक है। तो उसमें क्या रहता है कि किसी भी तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं, अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, पर लेकिन बाहर से आ रहा है तो फिर उसको यहां पर फिर बाहर भेजना पड़ेगा, थोड़ी सी दिक्कत रहती है। तो इन हाउस में ज्यादा फायदे रहते हैं और एकेडमिक रिसर्च देखने को मिलेगी। इसके लिए 4250 करोड़ दिए गए हैं, यानी कि इंस्टीट्यूट बनाने के लिए 700 करोड़ और इसके लिए 4250 करोड़, एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर सिस्टम के तहत, ठीक है। तो बड़ी ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट स्कीम भी एक आप लोगों की कवर हो गई, तो कल को कोई पूछे तो कंफ्यूजन आना नहीं है, ओके।
दोस्तों, ये जो आर्टिकल है आप लोग इकोनॉमी के साथ में कंपेयर कर सकते हैं। और रिसेंटली अभी आप लोगों ने सुना होगा हमारे देश के अंदर में एक पर्टिकुलर बहस छिड़ गई थी एक्सपोर्ट को लेकर कि हम लोग क्या एक्सपोर्ट कर रहे हैं और हम लोग क्या इंपोर्ट कर रहे हैं। उसके ऊपर रिसेंटली अभी रघुराम राजन साहब ने जो है वो कमेंट कर दिया था कि रियलिटी में हम लोग बोल रहे हैं कि हमारे देश के अंदर में चीज़ें जो है वो मैन्युफैक्चर की जा रही है, पर इन रियलिटी में हम लोग बाहर से ला लाकर कंपोनेंट चाइना से उनको असेंबल कर रहे हैं। तो उसके ऊपर ट्विटर पर भी बहस छिड़ी थी और हिंदू ने दो आर्टिकल भी लिखे थे। तो हम लोग यहाँ पर बात करेंगे एक्सपोर्ट के बारे में, जिसको अभी रिसेंटली सरकार ने बोला है कि काफी लार्ज स्केल पर हम लोगों ने बढ़ाया है, तो उसी पर्टिकुलर टॉपिक से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और इसको आने वाले टाइम में और भी बेनिफिट इसका मिलने वाला है। तो क्या है पूरा मुद्दा हम लोग यहाँ पर समझते हैं। बेसिकली गवर्नमेंट ने रिसेंटली अभी एक्सटेंड की है कि एक्सपोर्ट के ऊपर बेनिफिट दिया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हमारे देश के अंदर बढ़े। ये बेसिकली इसका नाम भी रखा गया है remission of duty on taxes on export product. आप लोग खुद सोचिए, आज के डेट में अगर कोई प्रोडक्ट हम लोग बाहर से खरीद कर लेकर आ रहे हैं तो उसके ऊपर टैक्स लगता है, हम लोग अपने देश से बाहर बेच रहे हैं तो उसके ऊपर टैक्स लगता है। तो सरकार जो है फिलहाल अभी सरकार ने मोबाइल फोन पर क्या किया, बाहर से जो प्रोडक्ट खरीद कर लेकर आ रहे हैं जैसे मोबाइल फोन, उन पर टैक्स लगा दिया। इसका मतलब क्या है कि हमारे ही देश के अंदर में प्रोडक्ट जो है वो बनना चाहिए। बेसिकली अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, एक्सपोर्ट पर जो है वो टैक्स रिमिशन कर रहे हैं, यानी कि छूट दे रहे हैं। इससे क्या फायदा होगा कि ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट होगा तो कि बनाने वाले को फायदा होने वाला है इसमें। तो ये गवर्नमेंट के द्वारा आज नहीं, बेसिकली 2021 में स्कीम स्टार्ट की गई थी और पहले इसका नाम था merchandise export incentive scheme M I E S. अभी यहाँ पर इसका नाम जो है वो चेंज कर दिया गया है और डब्ल्यूटीओ के डिस्प्यूट की वजह से यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला था, ये उस टाइम पर चीजें लॉन्च हुई थी। सबसे बड़ा मुद्दा क्या है, एक यहाँ पर आप लोगों को फंडा ये देखने को मिलेगा कि अगर आप लोगों को एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट जो है वो डिस्टोर्टिव एक्सपोर्ट नहीं होना चाहिए। मतलब आप लोगों ने कोई प्रोडक्ट जो है पांच रुपए का बनाया, अब मार्केट में ले जाकर वो प्रोडक्ट आप लोग चार रुपए का बेच रहे हो, तो इसका मतलब ये कि आप उसकी लागत भी नहीं निकाल पा रहे हो और आप लोग मार्केट के जो कॉम्पिटिशन है उसको डिस्ट्रॉय करना चाहते हो। तो डब्ल्यूटीओ ये बोलता है कि पांच का बनाया है तो कम से कम छह सात आठ का बेचो, क्योंकि अगर आप लोग इसको इससे कम का बेच रहे हो तो इसका मतलब ये कि उस पर्पज के लिए बनाए नहीं गए कि आप लोग इसको बेच रहे हो। तो जरूरी है कि एटलीस्ट आप लोगों को बेनिफिट भी मिलना चाहिए। इन चीजों को लेकर डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में कई सारे देशों के जो है सींग लड़े रहते हैं और चाइना यहाँ पर कई बार बहुत बदतमीजी काटता हुआ भी नजर आता है। तो हम भी अपना एक्सपोर्ट बढ़ाना चाह रहे हैं, तो कैसे एक्सपोर्ट बढ़े हमारा, वो तब बढ़ेगा जब हम लोग रिड्यूस करेंगे टैक्स। तो ministry of department revenue finance के अंदर में जो है उन्होंने टैक्स जो है वो हटा दिए। उन्होंने क्या किया, टैक्स ड्यूटीज और जो भी यहाँ पर एक्स्ट्रा जो चीजें थी उसके ऊपर में काफी छूट दे दी ताकि हम लोग अपने एक्सपोर्ट को बढ़ा सके। और ग्लोबल प्रिंसिपल है उसके भी हम लोग कोशिश करें कि ज्यादा नहीं अपोजिट में ना जाए, पता चला फिर दिक्कतें देखने को मिल रही है। तो मैन्युफैक्चरिंग और डिस्ट्रीब्यूशन और एक्सपोर्ट प्रोडक्ट जो है ये इंक्लूड करता है, इसके अंदर में इनडायरेक्ट टैक्स देखने को मिलते हैं। जब आप लोग लैपटॉप खरीद कर लेकर आते हो, मोबाइल खरीद कर लेकर आते हो, तो आप कभी भी सरकार को डायरेक्ट टैक्स पे नहीं करते हैं। जब इनकम टैक्स पे करते हो तो डायरेक्ट सरकार को सेंड करते हो, ठीक है।
तो इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब सीधा सीधा ये हो गया कि आप लोग सरकार के पास में टैक्स भेजते हो जब इनडायरेक्ट वे में, ठीक है। जैसे आप लोगों ने एसएलवी एप्लीकेशन पर जाकर कोई कोर्स लिया तो वहां पर आप लोगों ने क्या किया, वहां पर 18% जीएसटी पे किया, तो उस 18% जीएसटी को आप लोगों ने एसएलवी के एप्लीकेशन पर पे किया। पर लेकिन हर महीने हमारी जो अकाउंट टीम है वो क्या करती है, वो यहां पर जीएसटी पे करती है। तो इससे क्या हो गया, इससे ये हो गया सीधा सीधा कि इनडायरेक्ट वे में आपसे लिया पैसा वो सरकार तक पहुंचा दिया, तो ये हो गया इनडायरेक्ट तरीके का। तो ऐसा ही मैक्सिमम जीएसटी टैक्स जो है वो इनडायरेक्ट टैक्स हमारे देश में देखने को मिलता है। तो इससे क्या हो रहा है, हम अपने देश के अंदर में चीजें लेकर आ रहे हैं, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट आने वाले टाइम में करें। और इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं छूट मिलेगी, तो थोड़ा सा एक तरीके से एक्सपोर्ट आप लोगों को यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो कंप्लाइंस जो है वो भी फॉलो की जाए और एक्सपोर्ट जो लो वैल्यू है आने वाले टाइम में वो भी आप लोगों को बढ़ता हुआ नजर आएगा। जब हम लोग इस तरीके के रिमिशन छूट देंगे टैक्सेस के ऊपर, तो ये सरकार का बेसिकली एक तरीके से आप लोग बोल सकते हो कि टारगेट बना हुआ है फिलहाल प्रेजेंट टाइम पर। अगर बात करूं एलिजिबिलिटी के बारे में, तो बात की जा रही है कि ओपन टू ऑल एक्सपोर्टर, यानी कि जो भी एक्सपोर्ट है रिगार्डलेस उनका टर्नओवर क्या है, गुड्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं इंडिया के अंदर में, ठीक है। तो यहां पर एक तरीके से बेसिकली ये देखा जा रहा है कि एक्सपोर्ट बढ़ाना है, चाहे कोई भी बना रहा हो, ठीक है, ये नहीं कोई छोटा है कोई बड़ा है, सबको एक साथ लेकर चल रहे हैं। जिनके ऊपर अप्लाइड होता है डायरेक्ट एक्सपोर्ट, ठीक है, including the those e commerce platform भी ये इंक्लूड किए जा रहे हैं, क्योंकि मैक्सिमम चीजें तो आज के डेट में ऑनलाइन खरीदी बेची जा रही है। इसी के साथ में रिफंड प्रोसीजर यहां पर देखने को मिल रहा है कि एक्सपोर्टर जो है वो रिसीव करेगा रिबेट, जो भी यहां पर परसेंटेज रहेगी किसके तहत, यहां पर एफ ओ बी वैल्यूज जो एक्सपोर्टर होती है, यानी कि फ्राइट ऑन बोर्ड के हिसाब से यहां पर। और इसी के साथ में रिफंड का जो है बेसिकली ये ट्रांसफरेबल ई रिसिप्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिससे जब कस्टम ड्यूटी ऑन इंपोर्ट जो है वो पे की जाती है तो इलेक्ट्रॉनिक तरीके से ट्रांसफर होगा। आप लोगों को एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, जैसे कि आज की डेट में आप लोग कई बार जैसे टैक्स पे करेंगे तो रिटर्न आप लोगों को मिलता हुआ नजर आएगा। कई सारे ऐसी चीजें होती हैं, जैसे मान लीजिए आज की डेट में आप लोगों को मैं बताता हूं, जैसे मैंने कोई लैपटॉप लिया, ठीक है, अब लैपटॉप आप लोगों को पढ़ाने के लिए लिया तो इसके ऊपर जीएसटी लग गया, तो जीएसटी क्या होता है वो रिटर्न हो जाता है, क्योंकि एक पर्टिकुलर काम को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग इसका यूज कर रहे हैं, ना कि पर्सनल यूज के लिए। तो इसका फिर आगे दूसरे टैक्स में फायदा हो जाता है। तो कुछ ऐसा ही पैटर्न यहां पर आप लोगों को समझाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। फ्राइट ऑन बोर्ड के बारे में अगर बात करें तो यहां पर कई बार आप लोगों को देखने को मिलेगा, जैसे कि कोई एक नहीं, एक कई एक एडवर्टीजमेंट बहुत फेमस हुआ था कि एक फादर है अपनी बच्ची के लिए कोई खिलौना भेजते हैं, वो किसी ऐसी कंपनी का था जो कि ये पार्सल वगैरह भेजती है, तो खिलौना आते आते टूट गया बिल्कुल, ठीक है। तो अगर कोई ऐसी हरकतें करता है, आते जाते सामान टूट जाता है, तो यहां पर रेस्पॉन्सिबल कौन होगा, बनाने वाला नहीं होगा, जो ट्रांजिट लेकर चल रहा है उसको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जा रहा है, शिफ्ट कर रहा है, उसके ऊपर इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी यहां पर डाली जा रही है। तो इससे मैन्युफैक्चरिंग करने वाले एक तरीके से बेचने वाले उन पर दिक्कत नहीं पड़ेगी, तो और अच्छा फायदा यहां पर देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो यानी कि सबका एरिया भी डिवाइड कर दिया है, तो एक्सपोर्ट के ऊपर फोकस देने की कोशिश की जा रही है अच्छे तरीके से। तो एक इंटरेस्टिंग एक स्कीम बोल सकते हो आप लोग यहां पर एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए।
दोस्तों ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर आप लोग स्टार लगा सकते हो। स्टार क्यों लगा सकते हो? क्योंकि कोई इंटरनेशनल लेवल की मीटिंग अगर पहली बार देश के अंदर में हो तो स्टार लगाना तो यहाँ पर बनता है। अभी ये हिंदू के अंदर भी कवर की गई थी और यहाँ पर Indian express के अंदर भी कवर की गई। पाँचवें नंबर की वर्ल्ड कॉफी कॉन्फ्रेंस बेंगलुरु के अंदर में 25 से चली थी 28 तक, यानी कि आज के दिन जो है ये खत्म हो रही है। और इसके ऊपर जो फोकस दिया जा रहा है यहाँ पर बेसिकली ये है कि जो कॉफी है यहाँ पर अभी हमारे देश के जो पर्टिकुलर मिनिस्टर है पीयूष गोयल साहब, उनके द्वारा ये बोला गया था, ये जब मीटिंग हमारे देश में होने वाली थी कि दुनिया भर को हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं कॉफी के थ्रू, यानी कि कॉफी को भी एक कनेक्टिंग मीडियम की तरीके से यहाँ पर देखा जा रहा था, ठीक है। सस्टेनेबल थ्रू सर्कुलर जो इकोनॉमी है और इसी के साथ में जो रीजनरेटिव एग्रीकल्चर है, ये इसका फोकस एरिया यहाँ पर रखा गया है। तो यहाँ पर याद रखिएगा ये ऑर्गेनाइज कराई जा रही है इंटरनेशनल कॉफी ऑर्गेनाइजेशन के साथ में मिलकर हमारे देश में मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के थ्रू। कुछ और बेसिक बातें अभी मैं आप लोगों को बताऊँगा जिससे आप लोग चीजों को अच्छे से समझ पाएँगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। इंटरनेशनल कॉफी ऑर्गेनाइजेशन कोलैबोरेट कर रही है कॉफी बोर्ड हमारे देश के अंदर में, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर में आता है, और गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका साथ में मिलकर काम कर रही है क्योंकि लोकल एरिया पे वही देखेंगे चीजों को। और पाँचवें नंबर की है, पर लेकिन पहली बार हमारे देश में हो रही है बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर में। तो सबसे पहले तो इंटरनेशनल कॉफी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करते हैं। आज की नहीं, बहुत पुरानी है, उन्नीस में बनाई गई थी यूनाइटेड नेशन के अंडर में, और ये अप्रूवल देती है फर्स्ट इंटरनेशनल कॉफी एग्रीमेंट का 1962 में, ठीक है। इसी के साथ में रोल है कि कैसे inter governmental organisation for coffee के लिए काम कर सकते हैं, तो ये इसका रोल रहता है, क्योंकि ग्लोबल लेवल पर कैसे कॉफी सेक्टर को हम लोग आगे लेकर चल सकते हैं। और ये रिप्रेजेंट करती है 93% वर्ल्ड कॉफी प्रोडक्शन जहां जहां पर भी होता है, 63% ग्लोबल कॉफी जो कंजप्शन होता है ये प्रेजेंट करती है। अच्छा, आप लोगों से मैं क्वेश्चन पूछूं, आप लोगों को एक साइड में चाय यानी कि टी रखी हुई है, एक साइड में कॉफी रखी हुई है, कौन सा प्रेफर करेंगे आप लोग लेना, ये बताइए, ठीक है। तो देखता हूँ कौन कौन सी चॉइस है आप लोगों की। <laughs> ये मत बोलना कि सर ना चाय पीने ना कॉफी पीने, हम तो पानी पियेंगे, वो तो एक अलग बात होगी। चॉइस है, दोनों में से एक चूज करनी है, ठीक है। <laughs> मेंबरशिप जो है 49 मेंबर कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी, इंक्लूडिंग 42 जो कॉफी एक्सपोर्टिंग और 7 जो कॉफी इंपोर्टिंग नेशन है। इंडिया मेंबर है, नॉर्मल सी बात है, इसीलिए हमारे देश में हो रही है, मेंबर नहीं होता तो कैसे होती। तो इंडिया मेंबर है इंटरनेशनल कॉफी ऑर्गेनाइजेशन का, ये याद रखिएगा। अभी रिसेंटली आप लोगों को याद होगा हमारे देश में जो कॉफी है उनको हम लोगों ने जीआई टैग भी दिए थे। तो देखता हूं आप में से कौन बताता है जीआई टैग इन कॉफी को कहां पर मिला था। कॉफी अरेबिका, ये मैंने डिस्कस किया था आप लोगों से, अरेबिका और कॉफी यहां पर इसको रोबस्टा बोला था, जिसको यहां पर कैनफोरा। तो ये इनके नाम आप लोगों को देखने को मिलते हैं। जीआई टैग यहां पर दिया गया था, देखता हूं कौन बता पाता है, रिविजन हो जाएगा आप लोगों का। इनको उगाने के लिए कैसा एरिया होना चाहिए, या तो आप लोग ये याद कर लो कि हाँ हॉट एंड ह्यूमिड टेम्परेचर होना चाहिए, 15 से लेके 28 के बीच में होना चाहिए, इतनी रेनफॉल होनी चाहिए, या इतना यहाँ पर मिट्टी ऐसी होनी चाहिए, एक तो ये तरीका याद रखने का। दूसरा तरीका क्या है, आप लोग एरिया देखो कहां कहां पर होता है। प्राइमरी कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा। अब सोचो कि वहां की मिट्टी नॉर्मली कैसी होती है, ठीक है। एक तो है मिट्टी जो होती है नॉर्मली जैसे गंगेटिक प्लेन वाली, यानी कि गंगा के रीजन वाली। अब यहाँ की कैसी होती है, तो ज्योग्राफी को जब आप लोग पढ़ना स्टार्ट करते हो ना, आप लोग एरिया वाइज चीजों को कनेक्ट करना स्टार्ट कर देते हो। मेजर प्रोड्यूसर कौन है? कर्नाटका है, जो कंट्रीब्यूट करता है सत्तर परसेंट। इसीलिए ये मीटिंग जो है कर्नाटका के बेंगलुरु में हो रही है, वरना तो कहीं और होती। टोटल कॉफी आउटपुट जो है इंडिया से सत्तर परसेंट कर्नाटका से निकल कर आता है, ठीक है। तो ये इस तरीके से जो फैक्ट्स होते हैं वो आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर आप लोगों को पता है कि कल्टीवेट की जाती है अंडर शेड ट्री, इसी के साथ में ड्राई वेदर नेसेसरी है ड्यूरिंग द, जब यहाँ पर इसकी नहीं पकने का टाइम रहता है। ज्योग्राफिकल फैक्टर देखने को मिलेंगे कई सारे, एलिवेटेड एरिया होना चाहिए, 600 टू 1600 तक यहाँ पर इसका basically above the sea level यहाँ पर एरिया होना चाहिए। तो यहाँ पर नॉर्मली इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये है कि हमारे देश के अंदर में कौन कौन से एरिया है जो कि यहाँ पर इसके ऊपर फोकस देकर चलते हैं, ठीक है। तो अभी ये था पूरा इसके बारे में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए इसको लेकर। इंटरेस्टिंग न्यूज है स्पेस के बारे में, ये न्यूज आप लोगों को देखने को मिलेगी। बेसिकली आज की डेट में अगर आप लोग बात करें तो आप लोग समुद्र के किनारे कभी जाकर बैठिए और वहां पर लहरें देखिए कैसे आती हैं, ठीक है। अभी रिसेंटली एक बहुत ही दुर्घटना घटी थी, आई थिंक मुंबई की है या कहाँ की, एक काफ़ी एक मतलब मेल और फीमेल बैठे हुए थे, ऐसे नहीं कि बहुत ही कम एज थी, ठीक ठाक एज थी। तो वहाँ पर एक बहुत ही लहर आई बहुत ही तगड़ी तरीके से और उस वुमेन को जो है वो बहा कर ले गई। वो बहुत ही जो वीडियो थी वो काफ़ी वायरल हुई थी, वो बैठे थे फोटो यानी कि पिक्चर देने के लिए, लेने के लिए, पर लेकिन कंडीशन जो है वो काफ़ी गलत तरीके से हो गई और फिर कई दिनों बाद उसकी बॉडी मिली थी वहाँ पर, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है, तो इसलिए सतर्क रहना चाहिए। अभी यहाँ पर इसी पैटर्न में आप लोगों से मैं बात करने वाला हूँ गैंगेटिक टाइड्स के बारे में। टाइड्स क्या होते हैं? ज्वार भाटा, यानी कि ऊपर आना नीचे जाना पानी का आप लोगों ने देखा होगा नॉर्मली अगर हम लोग बोलते हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर पुशिंग और पुलिंग ये सेम सिचुएशन आप लोगों को यूनिवर्स यानी कि ऊपर स्पेस में भी देखने को मिलती है, यानी कि एक तरीके से ये चीजें जो आप लोगों को जमीन पर देखने को मिल रही है, ऐसा ही पैटर्न आप लोगों को ऊपर देखने को मिलेगा। इसके ऊपर स्टडी की गई एक पर्टिकुलर जिसका नाम है यहाँ पर एंड्रोमिडा, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर एक गैलेक्सी है जिसकी स्टडी की गई और पता चला कि ऐसा कुछ देखने को मिलता है, और इसी की वजह से कहीं ना कहीं जो ब्लैक होल की जो कंडीशन आप लोग देखोगे जब ये सारी चीजें होती हैं तो ब्लैक होल के अंदर में बहुत ही लार्ज स्केल पर ये माना जाता है कि एक ऐसा फोर्स है उसके आसपास कुछ भी जाता है तो उसको अपने अंदर खींच लेता है, पर लेकिन उसके पास जाएगा कैसे कोई प्रोडक्ट। अगर मान लीजिए सारी चीजें स्टेबल है तो ब्लैक होल अपनी कंडीशन में रहेगा, सब अपनी कंडीशन में रहेंगे। तो ये जो वेव्स आती है ना, इसकी वजह से आप लोगों को देखने को मिलता है बहुत सारी चीजें जो है वो इधर उधर जाती रहती हैं। और इसी के ऊपर स्टडी कर कर बोला गया कि गैंगेटिक टाइड्स जो हैं वो यहाँ पर काफी सारी चीजों को हिलाते ढुलाते रहते हैं, जैसे यहाँ पर समुद्र के अंदर में लहरें आती हैं। तो इसी के साथ में यहाँ पर ये कंपेयर करके बात की गई कि जैसे अर्थ ओशन में चीजें देखने को मिलती हैं, ऐसे ही यूनिवर्स गैलेक्सी के अंदर भी सेम एक्सपीरियंस देखने को मिलता है और इसके काफी ज्यादा बड़ा आप लोगों को देखने को मिलेगा जब इसको आप लोग चेक करोगे। कोज क्या है, ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन होता है बिटवीन टू बॉडीज। जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया कि हर एक बॉडी, अभी आप लोगों ने आर्टिकल नंबर वन सुना आज ही के डिस्कशन का, उसमें मैंने क्या बताया, उसमें मैंने ये बताया कि अगर कोई प्लानेट है उस प्लानेट को प्लानेट होने की तीन कंडीशन मैंने बताई।
पहली कंडीशन तो उसके अंदर इतना ग्रेविटेशनल फोर्स होना चाहिए कि वो अपना आकार जो है वो गोला बना सके, तो उसके अंदर ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया। दूसरा, इतना ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स होना चाहिए कि उसके आसपास में कोई छोटे-छोटे अगर कोई प्रोडक्ट घूम रहे हैं उनको भी अपने अंदर समाहित कर सके। और तीसरा जो है सूरज के चारों ओर यानी कि सन के चारों ओर चक्कर लगाता हुआ नजर आए। तो यही कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलती है, हर एक बॉडी के अंदर में अपना अपना ग्रेविटेशनल फोर्स देखने को मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ पर ये सारी चीजें आप लोगों को होती नजर आती हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर स्टार्स हो गए, ये गैसेस क्लाउड हो गए, तो यहाँ पर इधर उधर ये घूमते हुए नजर आते हैं। ये अफेक्ट करते हैं गैलेक्सी का जो डेवलपमेंट होता है कई तरीके से। एक तो रीशेप करते हैं गैलेक्सी को, मैंने बताया अभी रीशेप हो जाएगा जो अपना शेप पकड़ लेगा, ये देखने को मिलेगा। ये टाइड, ये यहाँ पर टाइडल टेल्स और ब्रिज आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसी के साथ में ये एनकरेज करते हैं formation of the new star, क्योंकि इसी जब प्रक्रिया के अंदर में आप लोगों को देखोगे पूरा तो नए स्टार बनते हुए नजर आएंगे और पुराने स्टार टूटते हुए भी नजर आते हैं। कई सारे नहीं कहा कि एक तरीके से ब्लैक होल में भी गिरते हुए नजर आते हैं। स्टार फॉर्मेशन वाला पूरा चैप्टर है एनसीईआरटी के अंदर में, कैसे कैसे बनते हैं और कैसे कैसे बिगड़ते हैं, तो वो सारी चीजें आप लोग समझ सकते हैं। इसी के साथ में चेंज होता है ऑर्बिट में भी, जैसे नहीं आप लोग पानी के अंदर जाओगे तो करंट्स होती हैं, तो करंट चलती हैं तो वो अपना अपना एरिया चेंज करती हुई चलती हैं, तो इसी तरीके से देखने को मिलेगा। और ये एक पड़ोसी के ऊपर भी इंपैक्ट डालती हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि एक दूसरे को खींच रहे हैं अपनी ओर को, इसीलिए तो उस पर्टिकुलर सिस्टम में बने हुए हैं, इसीलिए तो सूरज के चारों ओर घूम रहे हैं, वरना तो कहीं और घूमते हुए नजर आते हैं, सूरज के चारों ओर ही घूम रहे हैं, क्योंकि सूरज का ग्रेविटेशनल फोर्स ही इतना है। पर लेकिन फिर भी रुके हुए हैं क्योंकि उनके, उनका भी कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स है, तो एक बैलेंस वाली पोजीशन बनी हुई है, वरना पृथ्वी भी सूरज में ना जाकर गिर जाए। तो सोचो आप लोग यहाँ पर क्या हो फिर उस टाइम पर, तो ये सिचुएशन देखने को मिलेगी। तो नाम दिया गया इसका गैलेक्टिक टाइड्स, तो कोई पूछे क्या है तो याद रखेगा। और इसी के साथ में एंड्रोमेडा, ये पर्टिकुलर इसके ऊपर ये स्टडी की गई, जिसकी वजह से यहाँ पर इसके बारे में जानने को मिला। इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोग बोल सकते हो, क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी इन्वायरमेंट से रिलेटेड यहाँ पर ये न्यूज काफी इंटरेस्टिंग है। और एक शब्द जो मैं आप लोगों को बताऊंगा इसके अंदर में, वो आप लोगों का बेसिकली vocabulary वाला शब्द आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये है ओएसिस। अगर ये शब्द आप लोगों को पता चल जाएगा तो पूरा ये आर्टिकल आप लोगों को समझने में आसानी हो जाएगी। इसका मतलब क्या होता है, एक ऐसा फर्टाइल एरिया जो कि डेजर्ट के अंदर में हो, यानी कि वैसे तो चारों तरफ को मरुस्थल देखने को मिलेगा, रेगिस्तान देखने को मिलेगा, और उसके बीच में एक ऐसा फर्टाइल एरिया जिसमें पानी पाया जाता हो, यानी कि रेगिस्तान में पानी मिल जाना, उसको कहते हैं ओएसिस। क्योंकि उसकी वजह से जो वहाँ के एनिमल हैं उनके लिए वो जन्नत बन जाता है, हेवन बन जाता है, और उसी की वजह से वहां पर एक अच्छा इन्वायरमेंट रह पाता है, तो ये देखने को मिलेगा। तो बात की जा रही है Chincholi wildlife sanctuary is like a oasis in the arid जो कल्याणा कर्नाटका है, यानी कि कल्याणा कर्नाटका जो पर्टिकुलर एरिया है उसके अंदर में चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो ओएसिस का काम कर रही है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग शब्द हो गया। अब चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी न्यूज में आ गई, तो ये आप लोग याद रखना है, इसको लेकर कंफ्यूजन में मत आना।
तो क्या क्या बेसिक चीजें आप लोग यहाँ पर याद रखते हैं। पहला तो ये हो गया कि चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, तो ये कल्याण डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक के अंदर में देखने को मिलेगी। बाकी यहाँ पर इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन स्टेब्लिश किया गया था 2011 में, और इसी के साथ में एक यहाँ पर इसके नाम पर आप लोगों को यहाँ पर रिलेटेड थोड़ा सा यह है चंद्रपाली डैम आप लोगों को इसके आसपास में देखने को मिलेगा। First dry wild life sanctuary, dry क्या है बोला मैंने, क्योंकि आप लोगों को पता है रेगिस्तान लगभग ऐसा कि एरिया जहां पर ज्यादा पानी ना है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। और यूनिक है यहाँ पर अगर बात करें इन द हैदराबाद कर्नाटका रीजन के अंदर में, कोर एरिया है गुड ड्राई डेसिडियस और मोस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। कौन से फॉरेस्ट होते हैं जो जैसे ही आप लोगों को देखने को मिलता है कि सर्दियां आती हैं अपने पत्ते गिरा देते हैं, ठीक है, वो वाली कंडीशन है। इसी के साथ में आप लोगों को यहाँ पर बात की जा रही है ये एकाका और इसी के साथ में टीक प्लांटेशन भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, एकासिया, ठीक है, यानी कि ये पेड़ पौधे पाए जाते हैं, मेडिसिनल हर्ब भी पाए जाते हैं। अगर बात करें रेड सैंडर और सैंडलवुड यानी कि चंदन की लकड़ियां, देखा नहीं अभी आप लोगों ने पुष्पा भाई, दूसरा आ रहा है पुष्पराज <laughs> तो वही वाली चीजें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। और लोकल ट्राइब का नाम याद रखिएगा जो यहाँ पर पाई जाती है, ये है बेसिकली लंबानी टंडास, ठीक है। तो ये आप लोगों से पूछा जा सकता है क्योंकि ये न्यूज में है, जो कि इसके साथ में हारमोनी बनाकर इस एरिया में रहती हुई आप लोगों को नजर आती है। ओके, बहुत ही इंटरेस्टिंग यहाँ पर ये आप लोगों को आर्टिकल देखने को मिलेगा। ये पर्टिकुलर बात कर रहा है बैंकिंग सिस्टम के बारे में या फिर इकोनॉमी के साथ में आप लोग इसको यहाँ पर देख सकते हैं। हमारे देश के अंदर में इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है, उसमें बोला गया कि यहाँ पर ये account to be blocked if PAN card not updated, ऐसी न्यूज वायरल होती यहाँ पर नजर आई कि अगर इंडियन पोस्ट बैंक के साथ में पैन कार्ड आप अपडेट नहीं करते हैं तो आप लोगों का अकाउंट जो है वो ब्लॉक कर दिया जाएगा। इतनी फेक न्यूज है ना आज की दुनिया में जिसकी कुछ हद नहीं है। तो उसको चेक करने के लिए PIB फैक्ट चेकर आप लोगों को नजर आता है, जो कि ये बताता है कि ये न्यूज सही है या फिर गलत है। तो ये न्यूज जो है वो गलत निकली यहाँ पर जब इसको क्लैरिफाई किया गया, क्योंकि अब तक तो प्रॉपर हमारे बैंक अकाउंट के अंदर जो नॉर्मल बैंक है वहां भी आप लोगों को पैन कार्ड कनेक्ट नहीं हुआ बहुत सारे लोगों का। अभी इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है वो आप लोग सुनिए। इंडियन पोस्ट बैंक एक ऐसा बैंकिंग सिस्टम स्टार्ट किया गया था क्योंकि हमारे देश के अंदर में पोस्ट ऑफिस का जो नेटवर्क है वो वर्ल्ड में सबसे बड़ा है। तो हमारी सरकार ने ये सोचा कि अब तो जीमेल, फीमेल और पता नहीं कौन कौन से मेल आ गए हैं आज की डेट में, तो इसलिए यहाँ पर आदमी इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, आज की डेट में टेलीग्राम पता नहीं क्या क्या यूज कर रहा है, तो चिट्ठी की जरूरत रह नहीं गई है। चिट्ठी ना कोई संदेश जाने वो कौन सा देश जहां तुम चले गए, या कबूतर जा जा पहले प्यार की पहली चिट्ठी साजन को दिया। अब साजन सजनी जो है व्हाट्सएप आराम से यूज करके उस पर मिल लेते हैं, या फिर कोई और अपना एक तरीके का मीडियम ढूंढ लेते हैं, इंस्टाग्राम वगैरह, तो सारी चीजें चलती रहती है, तो चिट्ठियों की जरूरत नहीं पड़ती है। तो सरकार को लगा कि यार ये जो चिट्ठी की जरूरत नहीं पड़ रही है तो क्यों ना अब यहाँ पर इंडियन पोस्ट बैंक को हम लोग कन्वर्ट करके यहाँ पर बेसिकली इंडियन पोस्ट को इंडियन पोस्ट बैंक में कन्वर्ट कर दें, तो इसलिए यहाँ पर इसको बैंक में कन्वर्ट कर दिया। तो देश के कोनों कोनों में बैंक हो गए जो कि पहले ज्यादा नहीं थे, तो ये फायदा यहाँ पर देखने को मिला।
रिसेंटली अभी कस्टमर को जो ये बात हो देखने को मिली कि पैन कार्ड वाला, तो PIB ने बोल दिया फालतू की बात है, इस पे फोकस मत करो। पर लेकिन इसकी वजह से इंडियन पोस्ट बैंक जो है वो न्यूज में आ गया। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है और पास्ट में बना भी है। इतने सारे पोस्ट ऑफिस है हमारे देश के अंदर में, ये मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन को लगा यार इनका कोई यूटिलाइजेशन किया जाए, तो 2018 में उन्होंने ये प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया कि इनको बैंक बना दो। तो बैंक बना के बैंकिंग सिस्टम जो है हम लोग कोने कोने तक पहुंचा सके, इसकी वजह से एक आसान तरीके से एक बहुत बड़ा बैंक नेटवर्क हम लोगों ने तैयार कर दिया। क्यों? क्योंकि एक लाख साठ हजार के करीब पोस्ट ऑफिस इंक्लूडिंग एक लाख पैंतालीस हजार के करीब रूरल एरिया में, और लगभग यहाँ पर ये चालीस मतलब चार लाख के करीब पोस्टल एम्प्लॉय थे इसके अंदर में, उनका यूटिलाइज तो करना था ना कुछ ना कुछ, फालतू में सैलरी जा रही है, पूरी सारी स्ट्रक्चर बनी हुई है, तो क्या ढंग से यूज ना किया जाए। तो इसके चलते यहाँ पर ये पूरा पोस्ट बैंक जो है वो पिक्चर में आया यहाँ पर। तो इंडियन पोस्ट बैंक स्टेब्लिश किया गया मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के द्वारा 2018 में, और यहाँ पर लोगों को बैंकिंग सिस्टम प्रोवाइड कराना है तो सारी बताई थी। अभी यहाँ पर न्यू दिल्ली के अंदर में इसका हेडक्वार्टर है। फंक्शन क्या है, लोगों को यहाँ पर ये क्या करते हैं, ये नो लैंडिंग और क्रेडिट, ये क्या करते हैं यहाँ पर एक तरीके से कोई भी कार्ड जो होता है ना बेसिकली जो क्रेडिट कार्ड वगैरह, तो ये वो इशू नहीं करते हुए आप लोगों को नजर आएंगे, ठीक है। ये डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं, कई बार होता है ना कि पोस्ट बैंक में जाकर पैसा डाल दो, रेमिटेंस आप लोग यहाँ पर मंगा सकते हो बाहर से पैसा, मोबाइल पेमेंट, ये एटीएम डेबिट कार्ड वाली सिस्टम ये देखने को मिलेगी आप लोग यहाँ पर, ठीक है। दो लाख तक का डिपॉजिट यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है, ठीक है, दो लाख तक का। अगर इसके ऊपर आप लोग जाओगे तो पोस्ट बैंक जो है वो सेविंग अकाउंट में कन्वर्ट आप लोगों की चीजें हो जाती हैं, ठीक है। इसी के साथ में सर्विस जो है एक्सेसिबल थ्रू इसके, वो आप लोगों को काउंटर, मोबाइल ऐप, ये सारी मैसेजिंग और वॉइस, ये सारी चीजें देखने को मिलेगी। और यूटिलाइज करते हैं आधार कार्ड, क्यूआर कोड, ये सारी बायोमेट्रिक जो नॉर्मल बैंक के अंदर देखने को मिलती है। पर लेकिन कुछ ऐसी चीजें भी हैं जो नहीं देखने को मिलती हैं और उनके ऊपर अक्सर आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोबिट क्या है, जैसे कि कांट इशू द लोन और क्रेडिट कार्ड अभी बताया आप लोगों को। इसी के साथ में एक्सेप्ट नहीं करते हैं यहाँ पर एनआरआई का जो basically can not accept the time deposit और एनआरआई डिपॉजिट, ठीक है। एक तो होता है मैंने बोला रेमिटेंस, ठीक है, एक है एनआरआई डिपॉजिट, तो दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। कैन नॉट एस्टेब्लिश सब्सिडरी, जैसे कि नॉर्मल आप लोगों को देखने को मिलता है, जैसे आप लोग नॉर्मल बैंक होते हैं, ठीक है, तो अलग अलग एक तरीके से अपनी सब्सिडरी बनाते हैं, तो can not establish subsidiary for non banking financial, ये वो कंपनी है जो कि नॉर्मली सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए होती है, ना कि दूसरे बैंकिंग फैसिलिटीज के लिए। तो उसकी तरीके से यहां पर ये पैटर्न में आप लोगों को इस तरीके की सब्सिडी भी नहीं बनाते हुए नजर आएंगे, ठीक है। बाकी बेसिक इंफॉर्मेशन है कि नेचर क्या होता है, स्मॉल स्केल पर काम करते हैं और क्यों बनाए गए थे, ये स्टार लगाने वाली बात है। नचिकेत मोर साहब के द्वारा एक कमेटी बनाई गई थी उनकी अध्यक्षता में, उसने बताया कि ऐसा कुछ कर सकते हैं। और रेगुलेशन क्या होता है, हमारे देश में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक तरीके से उसका एक एक्ट है, आरबीआई एक्ट 1934, इसी के साथ में कंपनी एक्ट और फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट है, क्योंकि बाहर से पैसा ले रहे हैं, तो ये आप लोग समझ सकते हैं। अगर बनाना है आप लोगों को भी कोई ऐसा पोस्ट ऑफिस बैंक, तो मिनिमम कैपिटल 100 करोड़ होनी चाहिए, आप लोग जाकर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। परमिट क्या किया जाता है, डिपॉजिट 2 लाख तक का इन्वेस्ट कर सकते हैं, 75% deposit in secure government securities, ठीक है। इसी के साथ में मिनिमम जो यहाँ, इसी के साथ में 25% जो है यहाँ पर वो डिपॉजिट के तौर पर आप लोग as a other schedule commercial bank के तरीके से यहाँ पर ट्रीट किया जा सकता है। और बाकी यही है एटीएम वगैरह वो सारी चीजें मैंने बताई थी, ठीक है। तो बेसिक इंपॉर्टेंट है, हल्का सा याद रखिएगा, क्योंकि एक तो नचिकेत मोर के बारे में पहले पूछा जा चुका है, किस किस के थ्रू बनाया गया है, ये सारी बेसिक सी चीजें पहले भी आप लोगों से पूछी जा चुकी हैं, तो कंफ्यूजन आना नहीं है, ठीक है। अब यहां से पता चलेगा कितने अच्छे से दिल लगाकर आप लोगों ने डिस्कशन सुना है। अब क्वेश्चन आप लोगों से पूछूंगा। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर R O D T E P के बारे में। यहाँ पर यह भी बात की मैंने किससे रिलेटेड है यहाँ पर ये पूरी स्कीम जो मैंने डिस्कस की थी। इंपोर्ट के लिए बात की जा रही है यहाँ पर, प्रिवेंट करने के लिए, डिक्लाइन करने के लिए, इंडियन रुपी का जो बेसिकली उसको रोकने के लिए, lower the tax on export या फिर एनकरेज द जो यहाँ पर डोमेस्टिक कंजप्शन होता है। सही आंसर बताइए, डिस्कस किया तसल्ली में। सारे क्वेश्चन देखना और बताना आप लोगों का आंसर क्या है। नासा का जो T E double S mission है इसके बारे में आप लोगों को बताना है, किसके लिए स्टडी के लिए यहाँ पर मून, ये बेसिकली मून्स जियोलॉजी के लिए, डिस्कवर करने के लिए एक्सोप्लैनेट, या फिर सर्च करने के लिए एस्ट्रॉयड, या फिर यहाँ पर एस्ट्रॉयड बेल्ट के बारे में, या ग्रेविटेशनल वेव। सही आंसर क्या है ये आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की चिंचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, कर्नाटका, महाराष्ट्र, बिहार या फिर हरियाणा। सही आंसर आप लोगों को बताना है। दादा साहब फाल्के अवार्ड के बारे में कल डिस्कस किया था, इंडिया का हाईएस्ट अवार्ड है सिनेमा के फील्ड में। फर्स्ट रेसिपिएंट जो थी एक्टर्स देविका रानी थी। सही आंसर क्या है, only one, only two, both या फिर नन, ये बताना है। इंटरनेशनल कॉफी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात की थी, यूनाइटेड नेशन के अंदर 1963 में बनाई गई। India is not a member, only one, only two, both या फिर नन, सही आंसर बताइए। यहां पर बात की जा रही है गैलेक्टिक टाइड्स के बारे में, तो ये जो टाइड है ये एक तरीके से टाइडल फोर्स जो है एक्सपीरियंस करती है बॉडी बिकॉज ग्रेविटेशनल फील्ड। इसी के साथ में यहाँ पर can reshape the galaxy restructure और यहाँ पर डिसरप्ट कर सकती है जो स्मॉलर स्टार है उनको भी। वन, टू, बोथ या फिर नन, सही आंसर आप लोगों को बताना है। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में बोला गया कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के साथ में विद 100% इक्विटी है गवर्नमेंट के पास में और एक्सेप्ट कर सकते हैं एनआरआई डिपॉजिट। सही है या फिर गलत, ये आप लोगों को बताना है। बात की जा रही है promotion of research innovation in pharma medtech sector, तो सही आंसर क्या है, एम है एनकरेज करने के लिए क्वालिटी रिसर्च सर साइंटिफिक एक तरीके से स्टडी करने के लिए, और फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराती है स्टार्टअप को गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन के through. Only one, only two, both या फिर नन। नेक्स्ट सी सेट का इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग दीजिए ताकि आप लोग अच्छे से इसको भी इंप्लीमेंट कर सकें, ठीक है। सी सेट को जरूर अटेम्प्ट करा करो, इससे पता चलता है कि आप लोग सी सेट को भी लेकर चल रहे हो, ठीक है। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये बेसिकली आंसर है इसका सी, टैक्स को लोअर करने के लिए किया गया था, मैंने आप लोगों को बताया भी था। दूसरा क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा डिस्कवर करने के लिए एक्सोप्लैनेट। तीसरा क्वेश्चन अभी आप लोगों को बताया है यहाँ पर, ये कर्नाटका के अंदर मैंने जिक्र किया अभी आप लोगों से। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोगों ने बात की दादा साहब फाल्के अवार्ड के बारे में, तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल कतई करेक्ट है। तो देविका रानी जो थी वो फर्स्ट थी, ये आप लोग जरूर याद रखना, ठीक है। इंटरनेशनल कॉफी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर ओनली वन स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि इंडिया मेंबर है, ऐसा नहीं कि इंडिया मेंबर नहीं है, अभी तो बताया, ठीक है। <laughs> सबसे ज्यादा कॉफी कहाँ पर होती है बताइए, हमारे देश के अंदर में। गंगेटिक टाइड्स के बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, ये भी अभी आप लोगों को पढ़ाया तसल्ली में एग्जाम्पल दे देकर। इंडियन पोस्ट पेमेंट के बारे में क्या है, ओनली वन स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर बताया ना कि एनआरआई का डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो फिर कहाँ नहीं मगजमारी होनी है, ठीक है। ये मिड टेक वाला, इसमें दोनों की दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। सी सेट का क्वेश्चन, इसका बी आंसर आप लोग करेक्ट नजर आएगा, यानी कि seven is to eight. C SET का जो एक ऐसा पोर्शन है जो कि आप लोगों को हल्के में नहीं लेना है, वरना भारी पड़ जाएगा, एक साल और गवा दोगे अगर हल्के में लेकर जाओगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्लेस के बारे में अगर बात की जाए तो यहां पर ये कैसे हो गया, ये बेसिकली बात की जा रही है जल्दापारा, ये, ये नेशनल पार्क के बारे में, ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, इसको सही कर देंगे, ठीक है। जल्दापारा नेशनल पार्क कहां पर है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा कहां पर, वेस्ट बंगाल के अंदर में। और जो इंपॉर्टेंट बात याद रखने वाली है वो है यहाँ पर टोरसा रिवर। तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी स्टेट पीसीएस में पूछा जा चुका है कि जल्दापारा नेशनल पार्क किस रिवर से कनेक्टेड है, तो टोरसा रिवर। 2012 में इसको डिक्लेयर किया गया था नेशनल पार्क। और राइनोज जो है, राइनोसोरस यूनिकॉर्न जो इनके एक तरीके से एक सींग के गैंडे यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा बेसिक सा क्वेश्चन है, याद रखना। आइए बढ़ते हैं आप लोगों के नए सेक्शन और इंटरेस्टिंग जो आप लोगों का सबसे प्यारा होता है। कई सारे लोग जो हैं वो इंग्लिश काफी इंप्रूव कर पा रहे हैं साथ ही मिलके, तो अच्छा लगता है जब आप लोग इस तरीके से कमेंट करते हो, ठीक है। पहला जो शब्द है यहाँ पर यह है सेसेशन। ये होता है एक तरीके से किस, किस तरीके से किसी का एक तरीके से अपमान, एक नहीं कहीं आप बोल सकते हैं अपगमन, यानी कि एक तरीके से अलग हो जाना, एक तरीके से पृथक्करण हो जाना, अलगाव हो जाना, यानी कि दिल नहीं मिला। राजकुमार की मूवी याद है कि हम लोग हाथ उसी से मिलाते हैं जिससे दिल मिलता है <laughs> वरना हाथ में मिलाते हैं, अमरीश पुरी की बेइज्जती करके भेजता है, ये सबसे होता है, वही वाली बात है। ब्लॉकेड पता ही है कि नाकाबंदी कर देना, पुलिस अक्सर घेरेबाजी करती है, तो कई बार न्यूज़ में ये आप लोगों को शब्द इस्तेमाल होता हुआ नजर आता है। आउटफ्लो यानी कि जल निकासी बोलते हैं ना कई बार, प्रवाह निर्वाह, ये सारी चीजें। डिस्प्लेजर यानी कि अपर्सन होना, कई सारे बच्चे जो होते हैं वो अपर्सन हो जाते हैं कई सारी चीजों को लेकर, तो इसलिए पर्सन होना जरूरी है, दिल खुश रखा करो थोड़ा। शार्प होता है तीखा, एक तरीके तीखा कि कितनी तीखी आवाज है इसकी, इंसान की दिल चीर के निकल जाती है। <laughs> एक बच्चा कह रहा है, एक दिन कह रहा है सर मेरी जो मौसी है जब भी घर आती है ऐसी ऐसी बातें बोलती है, मतलब मन करता है कि भगा दो घर से अभी, मतलब बेइज्जती करती है, क्या कर रहा है, निठल्ला पड़ा हुआ है। तो घर वालों को इग्नोर करो यार, मतलब घर वालों के नहीं, पड़ोसियों को या फिर रिश्तेदारों को इग्नोर करो जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाता है, क्योंकि मम्मी पापा ही आप लोगों का दर्द जो है थोड़ा बहुत समझ सकते हैं, इसके अलावा तो सब मजे लेंगे, उनके सिलेक्शन हो गया किसी का तो आप लोग ही मजे लेने आएंगे। तो ये चीज़ें आप लोग थोड़ा सा अपने आप को समझाओ और सही तरीके से चीज़ों को लेकर चलो, ठीक है। तो हमेशा कोशिश करो कि अपने ऊपर फोकस करो, ओके। अच्छा हाँ, एक आर्टिकल आप लोगों का बच गया, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है जिसके बारे में कल तसल्ली में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसका नाम आप लोग याद रख सकते हैं बेसिकली रिपोर्ट का। ये एल्डरली लोगों के लिए यहाँ पर पब्लिश की गई है यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड के द्वारा, ठीक है। तो हमारे देश के अंदर में एल्डरली पॉपुलेशन जो है वो बढ़ रही है, डबल बोला जा रहा है 2050 तक का, तो इसके बारे में जानेंगे। और एक और आर्टिकल डिस्कस तो कर दिया था पर लेकिन उसको ऐड कर रहा हूं तो वीडियो जो है वो लगभग एक घंटा पचास पचपन मिनट पहुंच रही है, ठीक है, इसलिए वो मैंने हटा दिया, तो उसको कल ऐड कर दूंगा, टेंशन मत लेना। वो ऑलरेडी बेसिकली कंप्लीट कर लेता, पता है मुझे कि फिर कई सारे बच्चे रोने लग जाएंगे कि सर इतनी वीडियो कैसे हो गई, ठीक है, क्योंकि सारी चीज़ें जो हैं मेरा पर्पज ही रहता है कि जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो छूटे ना आपकी, ठीक है। बाकी फीडबैक जरूर देना और नोट्स जो है आज शाम तक मिल जाएंगे, उनको जाकर डाउनलोड कर लेना अच्छे से और इंजॉय करो, खुश रहो और अपनी लाइफ में सक्सेस हो। और बस सक्सेस होने के बाद में एक बार बता देना कि हाँ सक्सेस हो गए, फिर मिलते हैं, पार्टी करेंगे, ठीक है। <laughs> चलो एंजॉय करो, ध्यान रखो, all the best to all of you.